आप सब्सक्राइब कर दिया तो देखते हैं कैसे के पूछे गई हैं के लिए इंपोर्टन तो चाहे वह स्टेट का एक्जाम है या फिस एंटर लेवल का फार्मसिस्ट का एक्जाम है खना तो फार्मकोलोजी तो हमारे सिलेबस में रहता ही है तो जितने भी अपकमिंग फार फार्मसिस्ट के एक्जाम सोने और फार्मकॉम्टी इतने भी एक्जाम से सब्सक्राइब करने से पहले अगर आप लोग चैनल पे नहीं हैं चैनल को प्ली सब्सक्राइब किजिगा लाइक करना शेर करना कमेंट करना प्रेस करना ताकि जो अनुबले वीडियो होते हैं नो क्लास वर्क बाइब लोकिंग दा कन्वर्जन ओफ एंजो टैंसिन टू डिसेंटली आइसस बी का जो ऐसाई फार्मसिस्ट का एक्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था यह क्वेस्टन ओके देखिए कौन से अंटियाप टैंसिव ड्रग है जो कैसे काम करती है ब्लोक करत कंण में किया करता है तो एक होता है हमारे पास पूटी ऐनजियो अब यह यह टैंसी दो आप नौन करता है यहां पर काम करेंगा जो होता है इससे बनता है हमारा एंजयो टैंसी बनता है जो यहां पर आपका जो एक enzyme होता is angiotensin converting enzyme is जो है यह कहां से release होता है lungs से तो lungs जो है वहां से enzyme आता is इस enzyme आपके angiotensin 1 को angiotensin 2 में convert कराता है तो angiotensin 1 से angiotensin 2 बनता अगiotensin 2 क्या करेगा यह वैसो constriction कराएगा जिससे BP बढ़ जाएगा है तो आपका जो है यह मेरे साब से आपको थोड़ा सा मैंने आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करी है तो देखिए अभी जो है आपसे question में पूछा हुआ है कि angiotensin 1 से angiotensin 2 का conversion है तो यहां पर कौन सी class काम करेगी तो यह जो इस एंजाइम है इसको क्या करेंगे इनिबिट करा देंगे इस यह इनिबिट हो जगा तो यहां पर इसी इनिबिटर पड़े जाते हैं हमारे यहां पर यहां पर इनिबिट करा देते हैं डायरेक्ट रैन इनिबिटर में किरन वाली ड्रग आती है जैसे ऐलिस कायरन आता है इस इनिबेटर में प्रिल वाले like कैप्टोप प्रिल आता है और जो यह जाके डिफरेंट डिफरेंट ओरगन पे काम करेगा तो रिसेप्टर प्राजन होते हैं तो आपके जो रिसेप्टर रिसेप्टर ब्लोकर्स वाले ड्रग आते हैं तो यह थोड़ा सा बेसिक सा आपको याद रखना है तो अभी आप अपना क्वेशन देगे इसको ब्लोक करती है तो यहाँ पर आपका एंजाइम एस एंजाइम है तो इसको इनिबिट कर देगी तो एक कनवर्जन नहीं होगा तो कौन सी क्लास है यहाँ पर डायुरेटिक्स बीटा ब्लोकर एसी निबिटर से कैल्शम चैनल ब्लोकर तो बिल्कु सिंपल क्वेशन है मेरे साबसे यह आपके एसी इनिबिटर होते हैं जिने कहते हैं एंजो टैंसिन कनवर्टिंग एंजाइम इनिबिटर तो ध्यान रखन है यह एंजो टैंसिन टू का जो कनवर्जन इस इनिबिट करता है जिससे नहीं बनेगा ओके फर्दर जो वैसो कॉंस्टिक्शन है जिसे हमारा ठीक है तो वह सब नहीं होगा तो यह हमारा इसका आंसर ओप्शन सी एसी इनिबिटर से होते हैं नेक्स ड्राय कफी से कोमन दू बना रहा था है यह कर रहा था एक और काम होता है इसका टमर्वर्टिंग जैयंम का मोर क्या होता है जो ब् वह से सब्सक्राइब चुंथ और इसों को सकते हैं लेकिन नबी अब यहां पर भी काम नहीं करेंगे जिससे ब्रैडिकाइनिन का लेवल हो जाएगा क्योंकि ब्रैडिकाइनिन तो अभी इनक्तिव सबस्टेंस में क्या करा देगा कॉफ खकोष करा देगा यह न तो ता तो ठीकर तो किसका कोमी आडवर्स इफच्ट देखने मिलेगा आपको एंजो टेंसिन कनवर्टिंग एंजायम इनिबीटर्स का होता है तो बहुत ही इंपोर्टेंट इडवर्स इवेक्ट है यह ड्राइकफ वाला बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है ध्यान रखने आप लोगों ने क्लास की ड्रग है तो हमारे एसी इनिबीटर्स में क्याप्टोप्रील आता है तो अभी हमने देखा AC inhibitors का क्या काम है क्योंकि हमने देखा देखें अंजियो टैंसी नोजन जो था उससे हमारा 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 अंजियो टैंसी नोजन जो करेगा कंवरजन औफ एंजय तो कैप्टोप री नहीं करेगा दियान से क्वेशन को पढ़ना है हमेशा अब देखिए इसमें इनिबिर ऑंजय को एंजय टू तो नहीं करेगा इनिबिर तो तो थोड़ा सा अगर हमने पढ़ा नहीं होता है तो यहां पर आके कन्फ्यूज हो जाते हैं बहुत बार तो ध्यान अखना है वन से टू होता है ना कि टू से वन ओके तो आपका जो है यह ऑप्शिन भी हो जगा कैप्ट अप्रिल का काम एंजो टैंसिन वन से अंजो टैंसिन टू का जो होता है यह पूछा गया था रिसेंटली एक एक्जाम में बहुत इंपॉड़न को वाला भी ओके तो मेरे साब से क्वेशन आपको ऑप्शन भी कलियर है निक से विच अंटी हैपटैंसिव ड्रग इस डार्यक्ट रान इनिवीटर तो यह रिसेंटली पूछा गया क्वेशन मेरे साब से पूछा गया था टो डार्यक्ट रयाटनि इनिवीटर मैं अभी आपको पता क्या हता है प्रोटीन होता है लीवर parenth को आपका इंटेंशन सबन तो आपकہ ऑपके में ranin है ना तो ranin जो आपके kidney में जे जी cells होती है जक्स्टा glomerus cells of the kidney special cells होती है ये वहां से अपना ranin release होता है ठीक है तो ranin क्या करता है angiotensinogen angiotensin 1 बनाता है तो आगर यहां पर ranin inhibitor देंगे तो इस trap catalyze होईगा नहीं आगया angiotensin 2 भी नहीं बनेगा ठीक है तो direct ranin inhibitor में हमारे की run आते हैं like alice की run आजेगा तो option में देखें moxipril प्रिल वाले तो आपके ace inhibitors होते हैं moxonidine दिया है phenoxy benjamin नहीं होगा answer is option 3 यह awake option 3 नहीं है enala first Relig dabei कीवत्त होता है तो यह इंस सालूपर इंग इनीबिटर होतेyy तो यह हैं क्या करते आपकी angiotensin STK फिर्दम होते falei ड्रग क्या है दियानर क्या प्रटिंग इनिबीशन दिया हुआ है रिसाप्टर ब्लोकर से ए आर बी ए अर बी में साटन साथे हैं लाइक टैल मी साटन इर्भी साटन वैल साटन कैशम चानल ब्लोकर यह यह डायक्ट वैसो डायलेशन आसर आपका ओप्शन ए हो गया नेक्स्ट है ड्रियाइक तक सब्सक्राइबर्स और यह यहां आपको देखने को मिलेगा हाइपर कैलियमिया भी करा देते हैं यह पिटाशिम क के लेवल जादा कधे आए ड्रायक तो मैं आपको बताए दिया सारे ही ड्र स्टैंज एपक्शन हो जेगा नेक्स है most significant adverse effect of ace inhibition तो most significant adverse effect क्या है हाइपोटेंशन, हाइपोटेंशन, हाइपोकैलसीमिया, हाइपरकैलसीमिया तो यह हाइपोटेंशन को उसकरा देते हैं ना option A नेक्स है one of them is not a pro drug देखे जो आपके ace inhibitors होते हैं सारे के सारे pro drug होते हैं except captopril, captopril and lisinopril एक्सेप्ट कैप्टोप्रिल लिसीनोप्रिल ओले सिनीमिटर सार प्रोड्रग except captopril and lisinopril option में आपको captopril मिल गया तो one of them is not a pro drug आप लोगों से पुच्छा, captopril is not a pro drug captopril is active drug बाकी benjapril है, queen april, ramipril these all are pro drug next है centrally acting antihypertensive आप लोगोंने बताना है तो centrally acting antihypertensive में तो आप clonidine पढ़ते हो है ना clonidine आते हैं दूसरी कौन सी आते हैं जो आपको option में दिया है प्राजोसीन इस selective alpha 1 blocker alpha methyl dopa is the answer of your question बाकी guanathidine, propanolol या लोल वाले सारे beta blockers होते हैं आपको पता है propanolol is non selective beta blocker answer is centrally acting antihypertensive में आपका alpha methyl dopa जगा option B next है which of the following drug is used to treat hypertension during pregnancy pregnancy में hypertension को treat करने के लिए कौन सी ड्रग देंगे hydralazine डायाजोकसाड, clonidine, minoxidine आपका hydralazine दिया जाएगा pregnancy में hypertension के दुरान drug कौन सी देंगे hydralazine option A, right हो जगा अब या आपको antihypertensive drug का क्लासिफिकेशन यहां पर दिया हो कुनकों सी antihypertensive drug होती है एक तो आपके diuretics यूज किये जाते हैं diuretics क्या करेंगे help the kidney to eliminate excess salt and water from the body's tissue and blood तो इसमें आपके loop diuretics में furosemide आजेगा है ना थाइजाइड में hydrochlor thाइजाइड indapamide chlothalidone potassium sparring diuretics में amoneroid and sparnolactone इस inhibitors अभी हम लोगों ने देख लिया inhibit the conversion of angiotensin converting इनिबिट the activity of angiotensin converting enzyme इस enzyme के activity को इनिबिट करते हैं एंजाइम responsible for conversion of angiotensin 1 से angiotensin 2 कराता है angiotensin 2 जो होता है हमारा वैसो constrictor होता है वैसो constriction करा देता है ओके तो इसको inhibit करा देंगे जिससा angiotensin 2 बनेगा ही नहीं तो वैसो constriction होगा ही नहीं है ना तो इसमें प्रिल वाले आता है डिफरेंट डिफरेंट प्रिल हमारे inala प्रिल फोसिनो प्रिल लिसिनो प्रिल प्रिल प्रिंडोप्रिल रामेप्रिल फिर आपके angiotensin receptor blockers आते हैं जो receptor को ही block करेंगे ना 81 receptor को देखे 882 receptor होते हैं बट आपका जो angiotensin 2 होता है जाके different receptors पे काम करता है तो most important receptor is 81 receptor होता है तो उसी को block कर देंगे तो उसमें antagonize the activation of angiotensin receptor आते हैं इसमें साटन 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 सार candy साटन इभी साटन लो साटन टेल में साटन वाल साटन ओकी फिर आपकी calcium channel blockers आते हैं block the entry of calcium into muscle cells and artery walls इसमें आपके जैसे आपका फैलोडीपीन फैलोडीपीन निकारडीपीन निफैडीपीन डिल्टियाजम विरापमिल दिस ओलार calcium channel blocker beta blocker आते हैं propanolol, metoprolol, atinolol वाले आपके beta blocker आपको पता ही है beta plus alpha दोनों को block करने वाली ट्रग में labitalol, carbidolol आता है alpha blocker selective alpha जो यह आपके यह तो alpha adrenergic blocker आपको दिए है तो प्रा जोसीन तिरा जोसीन तो selective alpha 1 blocker होते हैं बाकि फैंटोलामिन और phenoxy benjamin वियाओ की central sympathetic में klondrin और methyl दोपा आता है वैसे dilator में arteriolar और आर्ट्री प्लस वेन दोनों को dilator करेंगे तो सिर्फ आर्ट्री को dilator करेंगे आर्ट्री आर्ट्री ओलर डायलेटर मतलब की जो आर्ट्री इसको डालेट करते हैं hydralazine, minoxidil, diazoxide और जो आर्ट्री प्लस वेन दोनों को dilator करेंगे this is sodium nitroproside तो यह जो है आपका classification है antihypertensive drug का बहुत important है direct question बनते हैं next question which is angiotensin receptor blocker ARB में आपको क्या बताया थे बताये sartans वाले drug बताया थी like tell me sartan आपको option में दिया option A में तिरा जोसिन डोसिन जोसिन वाले आपके alpha 1 blocker selective alpha 1 blocker में आते हैं lol वाले आपके beta blocker ticlopidine भी आपको दिया है answer is option A which one of the following drug produce significant relaxation of both venules and arterioles तो में आपको बताया दोनों आट्री प्लस वें दोनों को डाइलेट करते हैं कौन सी ड्रग हाइडरलाजीन डायाजोकसडील या sodium nitroproside तो आपका option D हो जेगा जो आट्री प्लस वें दोनों को डाइलेट करेगा sodium nitroproside और जो आपका जो है आर्ट्री को डायलेट करते हैं उसमें आपका hydralazine minoxidil diazoxide आता है ओके ध्यान रखना है next है which one of the following acinibator is not a pro drug तो यह अभी हमने जेका accept captopril and lysinopril all acinibator are pro drug तो इस option में आपको lysinopril मिला है option C right हो जेगा next है इथ acrinic acid belong to the class तो इथ acrinic acid कौन जी class की drug है कि loop diuretics में आता है acinibator में आता है acinibator में आपके pril वाले drug आएंगी aldosterone antagonist होता है तो यह आपका sparnolactone होता है thaizide diuretics तो इथ acrinic acid आता है आपका loop diuretics में ओके तो diuretics जब आप के thaizide diuretics हाते है इन्हें क्लोर thaizide hydroflume thaizide benj thaizide hydrochlor thaizide chlorothalidone clopamide thaizide like diuretics में indapamide mitolazone zipamide carbonic anhydrase inibator is acetazolamide and ethoxazolamide potassium sparing diuretics में aldosterone antagonist is sparnolactone एक inhibitors of renal epithel sodium channel साते है osmotic diuretics में manetol isosorbide urea glycerol यह आपका थोड़ा सा diuretic classification है next identify the diuretic which goes hyperuricemia diuretic बताना जो क्या करेगा hyperuricemia uric acid के लेवल को बढ़ाएगा tanturase serum calcium भी बढ़ाएगा uric acid बढ़ा रहा है calcium बढ़ा रहा है also goes magnesium का करा रहा है acetazolamide furosemide manetol chlorthiazide तो कौन सा आपका chlorthiazide diuretic की बात हो रही है thiazide क्या करेंगे uric acid को hyperuricemia करेंगे calcium बढ़ाएंगे magnesium को deplet करेंगे thiazide के side effect में आपको क्या मिलता है potassium तो कम कराते है hypokalemia कराएंगे hyperglycemia hyperuricemia यह सब करा देंगे diuretic action of acetazolamide inhibition of renal tubular carbonic anhydrase तो बिल्कु सही है carbonic anhydrase inhibitor में आपका acetazolamide आता है blocking of sodium and chloride reabsorption and loop of inhibition of distal tubular reabsorption of sodium and excretion of potassium आपका अंसर जो है option A मेरे साब सापको clear हो गया chlorthiazide is a diuretic drug heterocyclic ring कोंसी present है करनाट का में पूछावा question okay chlorthiazide का structure आपको पता होना जाए इसके लिए तो यह यह देखिए 134 ना होके 124 होता है और thia diazine होता है option आपका D right हो जाएगा okay तो option D हो गया एक बार structure आप लोग देख सकते हैं यहां पर देखिए यह आपका chlorthiazide का structure है okay तो 124 है ना तो यह 124 होता है और यह thia diazine होता है तो यह chlorthiazide का structure है okay निक्स्ट है डियूरेटिक ड्रग विच इस यूज़ टेस्ट रिनल फंक्शन टेस्टिंग रिनल फंक्शन टेस्टिंग के लिए कौन सा डियूरेटिक यूज़ करेंगे फिरोसी मडमनचेर बेन्यो थाया जानिक असलए या इत छिनल फंक्शन टैस्टिंग और इसमाटरिक डयूरेटिक में दो Mythical at को से डियूरेटिक स्टिलाल होता है यह सजीरोडल होता है को रहता है स्पार्ण लग्टोन के नरी मीबड करेंग माइलोरेटीक है आपको यह स्पारों लग्टोन परणो लेक्टोटन का वारी इंपॉर्टन ट्रैंटोन नेक्स्ट साइथ सौन्स लेक्टोन डायरेटिक्स नहाइप्र टैंशन के पिडियू सो लोग दाफॉलिंग एक्षप्ट तो अब हमने देखा थाइजाइड के साइड एफेक्ट कोन-कौन से देखे थे हमने एड़वर्स फाइजाइड के रहा रहे थी कि बिल्कुल नहीं तो हाइप्र कैली में करा रहते हैं किरा हना कि हाई sung बताना है लूप अयन हम बाता इस इ GIR 있지 जालेंट पौंसरे से बना अप लंस लूप भागाई दिया है तो आपका आपका這邊 is lava कीज दायरेक लूप दायरेक हाई ऑफिकैशी ठीकिवत बर भी बहुतते हैं टांसे विचसलोल ही पिलिटर है नहीं है रिटल को लिमिटट री आपर्टियरिटिक तो कर्बोनिक अनहाइड्रेस को न्यूस ऑप्षिनलयोगर्य यह प्warmकोलिब्ध क्या आ huσक्रीतिय है या उप्ष्ट के लिए रिलेफि आवप्ष्ट इंडोमीथासीन है स्टाटीन कुंए नंड तो आपके जो यह इंडोमीथासीन होता ना तो यह एंटगनाइस करता है लिएक सैंफिल इंजेशिन फोल्लविंग ड्रग एकसप्ट एस इनीविटर्स हाइपर यह कराते हैं बिल्कुल कराते हैं पाटाश्यम डियृतिक रहेगा एक्सप्ट आप लोगों से पूछा हुआ था ओके नेक्स्ट तो यह कुन-कुन से ट्रक कराती है एस इनिबीटर्स यांट्रेंस रिसेप्टर ब्लोकर्स कराते हैं बीटा ब्लोकर्स एंसेट्स प्ताश्यम स्पारिंग ड्यूरेटि इस सब हाइपर कैली में पटाश्यम को बढ़ा देते हैं नेक्स्ट एडियाच मतलब की आंटि ड्यूरेटिक होर्मोन जो एडियाच कहां करता है प्रॉक्जिमल कॉण्वर्टी टूबल पीचिटी डीचिटी लूप अफनल्य कलेक्टिंग ड्यूरेटिक क्लोरीन की पोजिशन क्या है 635 जावं तो देखिए पोजिशन तो 6 होती है ऑप्शन तो एट कर लीजें बाकि मैं आपको दिखा भी देती हूं तो देखि कोजिशन पर कलोरीन होता है तो ध्यान रखना है थोड़े से पता होने चाहिए लेक्स्ट टॉस्पारण लेक्टोन पटाश्यम डायुरेटिक होता है अल्धोस्टिरोण का अंटगनिस्ट होता है इसका मेटाबोलाइट कैंडीनोन होता है साइड एफेक्ट क्या है तो प्रकली में कराएगा जाने को मास्टिया भी कराता है हर्स रूटीजम भी कोस करा देता है अंसर इस ऑप्शन डी ओल ऑफ दाब और साइड इफेक्ट्स पार्नो लेक्टोन ओके नेक्स्ट है मैमेलियन एंटिडायूरेटिक होर्मोन तो आपका वैसोप्रेसिन होता है और मैम फिरोसिमाइड अमाइलराइड नहीं करेंगे डोर्जोलामाइड जो आपका कार्बोनी कान हाइड्रेस इनिबीटर्स में आपके आते हैं ना ऐसी टोजलोमाइड हो गया डोर्जोलामाइड तो आपका जो डायूरेटिक यूज़ किया जाएगा ग्लुकोमा में ऑप्शन आपके डोर्जोलामाइड तो जो वोटर का अब्सॉप्शन कांट्रोल करेंगा कौन से होर्मोन वैसो प्रेसिन अल्डोस्टिटरों एंट्रोजन ग्लुको को टिको डिस वैसो प्रेसिन एंडियृतिक होर्मोन जो होता है ऑप्शन ए राइट हो जेगा प्रिंसेपल अगर एडियृतिक होर्मोन हमारा पॉस्टियर पिचुट्री से सिक्रेट होता है अगर पॉस्टियर पिचुट्री से रिलीज नहीं होगा तो वोटर कैनोट भी रिटेंट बादे किड्नी एट लोस्ट एज यूरीन ओकी इस अडियृतिक ड्रग ब्लोकर है आप लोगों क का स्टनल्ट लेट लेटिक उसमें अपकर पड्रग पढ़ता थे उसमें ग्रेंट लेटिक होता है एक होते हैं इनिपीटर ऑफफ रिनल अपितिल्ट का दोटोर क में आपका ड्रेंड यह राएड है और अर्यृतिक आप पताएं पोने सा बताएब बतांगी एंडी नोन मिल्रिनोन केंडी नोन सेमजोंओं इन लेकटों का मेटाबॉलइट होता है कांडी नोन होता है option c हो जाएगा तो हमारे जो यह potassium sparring diuretics कहां पर act करेंगे proximal tubules की cells पर ascending tube of loop of enlid पर तो करेंगे नहीं तो यह आपका जो है span lactone and trim train तो यह distal convoluted tubules पर काम करेंगे option d next one of the following diuretics similar to that of diaz oxide का जैसा है structure similar होता है इनका acetazolamide furosemide manatol या chlorthiazid chlorthiazid और diaz oxide similar होते हैं इनका structure similar होता है नेक्स है furosemide is a commonly used diuretic but class of diuretic does it belong to furosemide बिल्कु simple आपका loop diuretic में आता हाई ceiling diuretic या high efficacy diuretic भी इने बोला जाता है तो potassium sparing diuretic नहीं होंगे thiazides भी नहीं होगा loop diuretic हो जाएगा option c हो जाएगा okay next of the following drug act by inhibiting the reabsorption of sodium and chloride in the ascending limb of loop of henley पे हमारे कौन से diuretic काम करते हैं तो हमारे loop diuretic काम करते हैं like furosemide तो option देख लिए आपका answer option b furosemide हो जाएगा okay तो कहां पर act करता है furosemide ascending limb of loop of henley आद रखना को आप लोगों ने तो से diuretic का drug using drenal function that that's the rate of you flow of urine formation देख दायरेटिक डायरेश इस कराएंगे और यूरेटिक दायरेसिस कराएंगे और यूरेशन जो है rate of flow of urine formation increase कराएंगे ऐखेंगे औके option आपका a होज़े का increase next what class of drug is primarily तो आपके कौन सी क्लास यूज़ होएंगी इस पिल्कु सिंपल है प्रडक्शन को इंक्रीज करेंगी बताइए डायूरेटिक्स तो आपके डायूरेटिक्स होते हैं उप्शन वन मेरे साथ से आपको प्लिज़ अफ लूप डायूरेटिक्स आपको बोलते हैं क्या है इनका बताना है देखें इनिबिटिंग था सोडियम पताश्यम टू क्लोराइड को ट्रांसपोर्टर रिंदा सेंडिंग लिंब फूप यहां पर को ट्रांसपोर्टर होता है सोडियम पताश्यम टू क्लोराइड को ट्रांसपोर्टर इसको इनिबिट कर आ देते हैं इसका फर्स्ट ऑप्शन यह आपका बिल्कुल सही लिखा है फिरोसिमाड का जो मेकैनिजम है और लूप डायूरेटिक्स का मेकैनिजम जो है आपका ए बिल्कुल राइट हो जगा बाकी देखे ऑप्शन से और भी देख लिखें जाएं इनिबिटिंग था सोडियम पताश्यम टू क्लोराइड को ट्रांसपोर्टर इंदा डी सीटी डी सीटी पे नहीं काम करते हैं डी सीटी पे तो अर्ली डी सीटी की बात करेंगे अर्ली जो है डी स्टल टी बूल की बात करेंगे तो हम लोग देखें अर्ली डी सीटी पे थाईजआड काम करते हैं और ऑर छो है तो आपका जो है यह किलियर हो गगा आपको तो असंदिंग लिंब ओफ लूप फेनले पर आपके लूप डायोरेटिक काम करते हैं बाक्य उप्शन देख रहे थे हम ब्लोकिंग कार्बोनिकानाइडरेस इन्युटर प्रॉक्जिमल कॉन्वलले ट्यूबूल्स थे कि कार्बोनिकानाइडरेस इनिबिटर जैसे डियसे अ आप लोगों को बिल्कुल किलियर है नेक्सट वट इस प्रैमरी साइट ओफ लूप डायुरेटिक्स लाइक फिरोसिमार इंदा किड्नी देखे वही सेम कोशन सेम एक्जाम में दुबारा कोशन आगया उसी टाइप का है कि लूप डायुरेटिक का क्या साइट ओफ एक्शन तो आप उपर वाले क्वेशन से आपको पता लगी गया कि लूप डायुरेटिक है तो यह असेंडिंग लिंबफ लूप अफ एंले पर अपना एक्शन चो कर रहे है ना तो असेंडिंग लिंबफ लूप अफ हैंले आपका अंसर हो गया बाकि डिस्टल कॉन्वर्टि टु जो है यहां पर आपके जो कार्बोनिक अना है ड्रिस इनिबेटर की हमने बात करी थी है ना तो आपका क्लियर है ओप्शन ए नेक्स क्वेश्चन है वट इस अ प्राइमरी डॉल ऑफ कैल्शियम का रोल क्या है देखिए कैल्शियम क्या कराएगा स्कैल्टर मिसल की कॉन्ट को फैसलिएट करते है बिल्कों सही लिखा हुआ है फिर उससे क्या होता है कोंट्रेक्शन होता है ओके अंसर ऑप्शन सी हो जगा नेक्स्ट है विच ऑफ गीवन ऑप्शन इस ट्रू अबाट था यूज डायुरेटिक्स का टॉपिक जो है डायुरेटिक्स इस वेरी इंप किडिनी के डॉध ओकने करते हैं तो डायुरेटिक्रीस करेंगे डायुरेटिक्स काम होता है बिल्कों तो तो काम होता है जो है उन्कुला है नहीं करते हैं क टो तो आपको इस ट्रू कोन सा ओनली टू है नीदर वन और तू बोथ वन एंटू या ओनली वन वाला ही मेरे को तो सही लग रहा है बाकी सेक्ट लिखा हुआ है और ऑप्शन फोर हो जगा ओनली वन तो यह तोड़ा सा आपको कन्फ्यूस करने के लिए यह जाते हैं लेकिन आप पतना में रिसेंटली पूछा गया क्वेशन है तो आंसर क्लियर ऑप्शन फोर नेक्स क्वेशन है डैश इस वीक डायुरेटिक में कौन से आते हैं अमिनोफाइलिन मैफ्रूसाइड है फिरोसिमाड विमेटन थे कि फिरोसिमाड तो लूब डायुरेटिक हाई सीलिंग अपने पड़े होंगे तो यह वी यह भी डायुरेटिक कराते हैं तो आप्शन ए होजेगा नेक्स क्वेशन फोलूइंग इस एक्जामपल लूब डायुरेटिक कॉमनली उस तो ट्रीट अडिमा और हाइपटेंशन थे का फिर से क्वेशन पूछा है उडी सामीर के लूब पिर्मा को ट्रीट करना यंदि हो तो बास सही है तो सिम्पल है क्लसीफिकिशन बेस्ट बश्चन आपको आता है तो वेरी वेरी easy फोर यूँ तो फिरोशमाइड जो आपका लूब डायुरेटिक मैं आजेगा OPTION A आपका जो है बिलकूप सही हो जेगा Hईडोज थाइज तो आपका आपका आपक्षिन ए हो गया लेक्स एक्टी फोर्स उफ मायोकार्डल कॉंट्रक्शन फोर्स उफ कॉंट्रक्शन को इंक्रीज कराते हैं पॉस्ट जो आता है तो आपका जो है यह क्या हो जोगा इसमें इसमें सिंपल आपसे कटेगरी पूछिए आंटी अरिद्मिक एजेंट्स होते हैं कार्डियो टॉनिक्स होते हैं ब्लकु सिंपल ही पूछा हुआ है नेक्स्ट निफडिपीन कंटेंड डैश बेसिक नुकलियस निफडिपीन में आपका डियॉड़ोपाइड डैडिवेटेव होता हैं कि अध्याद को निफिडिपीन आपका डायचिम दिडिवेटेव डेडिवेटी होता हैं दिखने अपको नीक्स्ट है विच एंजाइम कैटलाईज ऑन नाइट्रोगलिसरीचन इन्टु नाइट्रोगलिसरीन का बाय लिख सकते हैं को पर और अटेक करते हैं आपड़ि ट्री नाइट्रेश効्ण ट्राइट्रेट्च जाता है एंजिना का चैस्ट में पेन ऊता है ठीक है तो उसके लिए इसके नीचे टाबलेट रखी जाती है ना तो यह वही गिलिस्टराइल ट्राइनाइटरेट है तो कहले इसका बाय अक्टिवेशन होता है ब्लड वैसल्स रिजल्टिंग वैस्ट राइलेशन बाय नैट्रिक ओक्साइड और रिलेक्टेड स्पीसिज ओके क्लास वन एंटी अरिद्मिक होता है क्लास वन एंटी अरिद्मिक में क्यू पीडी से तीन ड्रग हम लोग याद रखते है क्लास वन में आपके क्या आते हैं सोडियम चैनल ब्लोकर साथ है क्लास वन में आपका सोडियम चैनल ब्लोकर है क्लास वन ड्रक्स होती है तो क्लास वन या क्लास वन या तो क्लास वन वाले आपके शोडम चनल ब्लोकर्ष होती है तो आंसर इस option c सुटम चैनल ब्लोकेजु नेक्स्ट कुइनदीन क्या है अप्टेइन प्रोम सिंकोन तो अच्छे से पढ़ाए कुईनोलिन अलकलोड में आता है सिंकोन से कुईनदीन अप्टेइन होता है अंटी अरिद्मिक होता है आमने अभी पढ़ लिया क्लास वन ए में आता है स्टीर आइस ओमर होता है कुईनीन का तो यह भी सही है आपकी सारी बाते सही और युजिए अंटी अरिद्मिक ड्रग एंटी अरिद्मिक में चैनल ब्लोकर सापका एक तो आपने कौन सा याद रखना होता है दूसरा आपने विराय पर मिल याद रखना होता है फैलोडीपीन डिल लिडोकेन क्लास 1 B में दिया आपको डायसो पारमेड क्लास 2 देके डायसो पारमेड में आपको बताया था अभी क्लास 1 A में क्यू पीरिड से तीन ड्रग याद रखते है कुई इन प्रोकेन अमार डायसो पारमेड तो डायसो पारमेड क्लास 2 में आपके बीटा ब्लोकर आ ब्लोकर देट कंसंदर क्लास 3 तो आपका जो रोंगली मैच जो है ओप्शन बी मेरे साब से आपको क्लियर है ने एक बर यह एंटी अध्मी क्लासिफिकेशन लिखा भी आप इसको भी देख सकते हैं कि लास वन जो एजेंट्स होते हैं क्लास वन में अंटी अध्मिक एजेंट इसमें इंटरफेर विल्ग इसमें सोडें चनल ब्लोकर साथे हैं कलास वन एजेंट्स कौ मैंब्रें स्टेबिलाइजिंग एजेंट्स भी कहते हैं क्लास वन एक लास वन क्लास में लिख। सब्सक्राइब करें तकिल्यवन कि तद्ग कॉनिया दिए में क सब्सक्राइब और सटे के要गा और इंपलम सी Emerson क्लास 3 में आपके प्रिटाशियम चैनल ब्लोकर्स आते हैं प्रिटाशियम चैनल को जिसी क्या होगा प्रोलोंग करते हैं रिपोलराइजेशन को कि तो ड्रक कोंसी आत रखोगे क्लास 3 आजेंट्स विचार प्रिटाशियम चैनल ब्लोकर्स क्लास ड्रक क्लास 2 में बीटा ब्लोकर्स क्लास 4 में आपके जो है calcium channel blocker याद रहेगा option B clear हो गया आपको class 1 anti-admik drugs class 1 में अभी हमने देखा कौन से होते हैं sodium channel blockers होते हैं potassium channel blockers class 3 में आए थे calcium class 4 में आए थे beta blocker class 2 में आए थे next question है meaning of arhythmia simple arhythmia का meaning पूछ रखा देखिए arhythmia क्या होते है abnormal rhythm of heart, falling of hairs transitory cessation of breathing या inflammation of joints this is abnormal rhythm of heart is known as arhythmia है next question है which of the falling medications is commonly used in management of congestive heart failure primarily to reduce afterload and improve cardiac output by inhibiting the ranin angiotensin aldosterone system RAS system जो है उसको inhibit कराना है ranin angiotensin aldosterone system ठीक है तो कौन सी ट्राग है जो राज सिस्टम को inhibit करेंगे बताईए ये angiotensin converting enzyme inhibitor like pril वाले ड्रग आते है capto-pril, lysinopril, inalapril ये सब आते है option A clear next which of the falling neurotransmitter is formed on demand and act immediately okay formed on demand and act immediately कौन सा neurotransmitter है stalkoline, histamine, adrenine, nitric oxide this is anonatric oxide option C right हो जेगा next drug of choice in treatment of CHF congestive heart failure इसमें drug of choice बताईए डिजॉक्सिन, adrenaline, diazepam, etinolol तो डिजॉक्सिन आपका जो है इसमें drug of choice हो जगा option 1 next तो इसमें drug लिखी हुए drug used to treat CHF congestive heart failure जो है इसको treat करने के लिए कौन-कौन सी drugs दी जाती है इनोट्रॉपिक ड्रॉक्स आती है इसमें जिसमें आपके बीटा अट्रिनर्जिक्स में डोब्यूटामिन, डोपामिन आते है कार्डिक लैकोस, डिजॉक्सिन, डिजॉक्सिन PDE, फॉस्पर डैस्ट्रेज, इनिबिटर में एंब्रिनोन, मिल्रिनोन, डायरेटिक्स भी हुज होते है इसमें फिरोसिमाइट, थायजाइड, वैसोडाइलेटर्स यूज होते है जैसे कि इसमें एसी इनिबिटर्स, एटीवन एंटागनिस्ट जो होते है अंग्योटैंसिन, डिसेप्टर एंटागनिस्ट होते है एटरलाजी, नाइटरेट, नाइटरोपुरुसाइड, सीसीबी, कैस्टन चैनल ब्लोकर्स यह सारे वैसोडाइलेटर्स है बिटा ब्लोकर्स, आगया, मिटाप्रोल, बिसोप्रोल, कारविडिलोल इस नाइटरोपिक ड्रग नहीं है डोपामिन, आइसोप्रिनाल, आम्रिनोन या एम्योडेरोन आपका जो है एम्योडेरोन आपने एंटी-अरिद्मिक ड्रुक्स में पढ़ा था क्लास 3 एंटी-अरिद्मिक में पटाशियम, चैनल ब्लोकर जहां पड़े आपको बताई थी ना तो यह तो वहाँ पर आता है तो option D ही हो जएगा आपका ओके नेक्स्ट तो आइनो ट्रॉपिक ड्रग में आपका डिजॉक्सिन आता है यह दोब्यूटामीन डॉपामीन आता है एम्रिनों मिल्रिनों यह सब आते हैं नेक्स्ट है विजो दे फोलिंग स्टेटमेंट इस ट्रॉप कौन सी बात सही है देखिए प्रोकेन अमाइड इस दा ओरली अक्टिव अमाइड डेरिवेटिव द लोकल अनस्थाटिक प्रोकेन देखिए प्रोकेन का अमाइड डेरिवेटिव प्रोकेन अमाइड तो इनिफेक्टिव होता है, इसको वेंट्रिकुलर टैकी अरिज्मिया में यूज करते हैं, यह भी सही लिखा है, तो आपका आंसर ऑप्शन डी होज़ेगा, ओलो की, आपका नीबोडीपीन, विरापमील, फ्लुनारिजन भी कैल्शियम चैनल ब्लोकर होता है, परन्जिपीन नहीं होता, ओप्शन डी राइट है, नेक्स डीजिटालिस है, आइनोट्रॉपिक एफेक्ट, मतलब कि आइनोट्रॉपिक एफेक्ट है, तब पोजिटिव आइनोट क्यान करता है, मतलब कि आपके va बड़ा देता है मतलब की बच्चिव जलनॡ एफ क्षेक्ट होता हुटा इसका तो क्वेशन में क्या में च्ट्रपिक ऑन पूज्ट कॉर्स फ में को नियुक गणा तो इसका मतलब क्या सिंहbot कि पोजिटीव फट्रयक्शन को एंप इसका मतलब के हैं कि पोसिटीव इनट्रो पॉजिटिव फॉज़िटीव बढ़ा देता है तो पोजिटीव ऑइन ट्रॉपिक तो हो गया लेकिन हाट रेट कम हो जाता है इसे तो नेगेटिव औरो ट्रॉपिक एफक्ट आता है सबस्क्राइब निंग और हें ट्रॉंघ dollars क्रॉछी तो नुब सिरो एक्षितिव पोजिटिव एनुट्रॉपिक compressors नकित सब्सक्रे gece difficilLEY इंग्रों ऑप्षिटीव एक्ष्ठीस किया करता हैwen आयनोट्रॉपिक होता है यह नेगेटिव कॉरानोट्रॉपिक होता है हाट रेट को कम करता है कंडक्शन वेलोसिटी को भी कम करा देगा थो एंट्रियोव एंट्रिकुलर नोड ओके but force of contraction भढ़ा देता है यह नेक्स्ट फिर क्लास of drug is used to treat hypertension यह बलड प्रैशन को ट्रिट करना है की क्लास की ड्रॉग देंगे और इंक्लूड मेडिकेशन सच है उसमें आपके प्रिल वाले ड्रग आ रहे है इनाला प्रिल लिसी नोप्रिल आपको बताई दिया पूछा है कि इनाला प्रिल लिसिन ओप्रिल कौन सी क्लास की ड्रग अप्रिल वाले आपको पता ही है एस इनिबिटर्स होते हैं जी ट्रैंसिन गनवर्टिंग अंजायम इनिबिटर्स की बात हो रहे हैं बिल्कुछ सिंपल ऑप्शन डी राइट हो गया नेक्सर रिस्क ऑफ डिजिटायलिस टॉक्सिटी इस सिग्निफिकैंटल इंक्रीज बाइ कॉनकॉमिन अड़िटर्स ट्रैंट्रेशन लेडोकें कैप्टोप्रिल या हाइड्रोक्लोर्थाइजाइड देकि थाइजाइड्स जो होते हैं तो यह हाइपो कैलीमिया करा देते है जिससे क्याओ डिजिटायलिस की टॉक्सिटी जो होती है वो जादा हो जाती है तो यह हाइड्रोक्लोर्थाइजाइड्स हो जाएगा ओप्शन आपका डी बिल्कुल राइट हो जाएगा देकि डायुरेटिक्स हाइपो कैलीमिया करा आते हैं जैसे आपके यह थाइजाइ यह हैं वगन करता है जो होता है उसको बढ़ाता है ऐकला कि हार ड को कम कर रहा है यह हार तो बिल्कुल हो एक हो डिक्रीज करेंगा बट यह बैनिफीशल एफेक्ट थोड़ना हो गया slow conduction through AV node positive inotropic effect होता है इसका क्या होता है positive inotropic मतलब कि यह क्या होता है force of contraction को बढ़ा देता है ना तो option C आपका right हो जगा निक से potassium antagonized toxic effect of cardiac glycoside निक है potassium antagonized toxic effect of cardiac glycoside by inhibiting the sodium potassium ATPase pump increased binding of sodium to sarcolyma or decreased binding of digitalis to the heart या all तो यह क्या करता है डिक्रीस कराएगा binding of digitalis की binding to the heart okay option C right हो जगा next following example class B anti dysrhythmic agent है तो आपकी जो अरदिमिया वाली drug है तो में हमने अभी classification class 1A class 1B class 1C class 1 में आपके sodium channel block कर सा है तो class 1B में कौन-कौन सी drug आई थी देखे lidocaine, flicanide, amiodarone, procanamide okay तो lidocaine आई था class 1B में option A right हो जगा next following drug significant drug interaction with dysroxine, dysroxine के साथ में interaction है एक को छोड़के antacid thiazides, diorates, quinidine की होती है amlodipine की नहीं होती है option D right हो जगा next है तो यहीं लिखा हो इसमें quinidine की interaction इसमें लिखी हुए quinidine जो होता है यह reduce कराता है binding of dysroxine, dysroxine की binding होते है tissue proteins as well as its renal and biliary clearance भी यह क्या करेगा reduce करा देता है बाइबिटिंग influx transporter p glycoprotein plasma concentration डबल हो जाती है इसकी डिजॉक्सिन की जिससे क्या होती हो जाएगी डिजॉक्सिटी हो जाएगी डिजॉक्सिन की तो इसलिए कुईनदीन जो डिजॉक्सिन को कुईनदीन के साथ में नहीं देना ठीक है Contra indicated होता है यह ठीक है तो इक कुईनदीन क्या करा देगा डिजॉक्सिन की toxicity करा देता है प्लाज्मा कंसेंट्रेशन डबल हो जाती है डिजॉक्सिन की ओके डिजॉक्सिन की तो देखा हमने कुईनदीन भड़ा रही है न तो कुईनदीन ही तो इंक्रीस कर रहे थे अभी हम लोगों ने यह देख लिया सुप्रवेंट्रिकुलर अर्धिमा डिजॉक्सिन की किसके साथ में देंगे तो डेंजरस होगा कुईनदीन प्रोकेन कैल्शियम जायलोकेन तो आपका कुईनदीन के साथ में ही अभी हमने देखा कितनी इंपॉर्डन इंटरेक्शन है ऑप्शन यह होजेगा डोस अफ डि किस केस में नहीं करते देख कि डिजॉक्सिन जो होता है इसका रिने लेक्सिंजन होता है जब कि डिजॉक्सिन जो होता है वह हमने को तो हिपाटिक डिजीजस होगी तो इसकी डोज को छुटर करने का Алप्ती की कोई भी जूरत नियुक्त, का डोज डिसऔकश Анд लॉट इन रिनल चिप्ट्रेशी होता है तो को ओप्षिन यह लिखाब इस प्रामेरे लिए और आपक्षाट्स को जो है किसी पेशेंट को तो डिजशीन की डोस को अल्टर करना होगा ना कि डिज्ट 시청 कि अविछ फोस्पटायस शीन ऑप ने तो फेले नुटर प्लोग न ही पटें व्होग निवा की फोसिन मिलते तो तो यह मिल्री नोन पड़ाता है नौ आप्षिन बी हो जेगा नेक्स्ट क्वैस्टन है विच इस टू फो डिजॉपक्सिन के बारे में कॉन सी बात सही है लिखर डिजिटोक्सिन प्राइम एक्सक्राइब ग्रोमरी फिल्टर शिंप को सही है हाफ लाइफ डिजॉपक्सिन का कोई नाती के जो सारफ के बार नेक्स नेंख्स जिए या प्रेन कंजस्ट्टियो काड़र हाइज में नाइटरेट का किया का रूल है इत्रेक्त है डिख्रिज है नैो ट्रालिक होटाइट इसमे नांट में नेवीफ करने में आपके ग्रिज ड्राय घुलिट जो आइस यहां दै करा आता हूं है टिक है हित्रील डिलाइटर गोंति फ्रीयो स्यंौरिक ने मिकोर कें अप्रिस्क्री मीैटर्ल इंट लोट आ है अग्हें अदे कि आ तिक हम लोगोंतिने कंचिछ सीन्हेड आंना थे zwांट अ तो नाइट्रेश दे रहे हैं तो देनी पड़ेगी कॉन सी ड्रक अवर्ड करनी पड़ेगी जिससे कुछी रगाय देंगे तो हाइपटेंशन सीवीर फटाल याइपटेंशन करा देती है देखें सिल्डिनाफिल प्रोपैनोल एमलोडीपिन नहीं है इसका अंसर है सिल्डिनाफिल मतलब कि सिल्डिनाफिल होगा प्रोपैनोल एमलोडीपिन नहीं होगा sildenafil is phosphodiesterase यह क्योंते है phosphodiesterase five inhibitor होती है sildenafil तो किसी patients को nitrates दे लिया, उनको अगर sildenafil दिया तो क्या हो जाता है severe hypotension हो जाती है तो अगर किसी patients को nitrates दे लिया, तो उन한테 sildenafil نہیں देना severe hypotension हो जाती है, मतलब fatal hypotension death भी हो सकती है तो आवोइड करना है स्लदिनाफिन नहीं देना ओके ऑप्शन राइट होजेगा नेक्स्ट क्वेशन है विच विच व फॉलिंग इस फोल्स बाउट डिजॉक्सिन के बाद में कौन सा गलत है डोस डोस रिडूस्ट वैन यूजड विद कुईनडीन डोस रिडूस्ट लीव भी हो गया मेरे साफ से लाइट क्वेशन है वट इस दा प्राइमरी मेकेनिजम औफ एक्शिन ओफ स्टाटिन मेडिकेशन इन ट्रीटिंग हाइपर कोलेस्टिरोलीमिया कोलेस्टिरोल जादा हो जाता है हाइपर लिपीडीमिया भी बोल सकते हैं इसको तो इसमें कहरें स्टाइंस के का sucking किला में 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 seven mechanism पूछा थे हमारे अने चीप सब्धूर इंजाइम इंड्र डट्रींद क्वेशन सके का में में बहुत बार पूचा गया है मैं हैम दिखर नीपिशन औव कोलेस्टिछ ल अ offense स्टिमूलेशन ओव बाल प्रदक्शन इनिबिशन ओव एक्टिवेशन ओफ लिपोप्रोटिन लाइपेज इस ऑप्शन सी इनिबिशन ओफ एच अजी को एड़क्टेज इनिबिटर्स होते हैं ओके निक्स्ट क्वेश्चन है वट इस अप्रामरी रोल ओफ नहीं होने देंगे जैसे आप लोग औरल एंटिक्वागुलेंट पढ़ते हैं प्रेंटल में ही पैरिन आता है औरल में आप लोग वार्फेर इन पढ़ते हैं को मैरें डेरिवेटिव तो इनका प्रामरी रोल क्या है देखें बीपी को लो करेंगे तो बीपी नहीं आप से आपको क्लियर है यह भी इसी इस पेपर में जो यह ओडिसा का पेपर है रिसेंटली जो हो था इसमें इसके ओपर चार से पांच क्वेशन आये ब्लड वाले के ओपर की नेक्स्टी कंप्लीट ब्लड काउंट सीबीसी मैजर्स दा लेवल ओफ विज ब्लड कॉंपने ग्लुकोजन, कॉलेस्टिरोल, हीमोगलोबिन, हीमाटोकृट, एंजयवन, हॉर्मोन, सी, लेक्ट्रोलाइट, एंटीबोडिस तो यह आपका हीमोगलोबिन आन हीमाटोकृट ओप्शन भी राइट हो जेगा देखिए जो कंप्लीट ब्लड काउंट होता है यह इंडिकेट करता है count of WBCs, RBCs, platelets, concentration of हीमोगलोबिन और हीमाटोकृट, हीमाटोकृट मतलब वोल्यूम परसेंट ओफ आर बी सी, निक्स जह है, which of the following lipid is commonly known as bad cholesterol, देखिए गुड कोलेस्टिरोल कौन सा होता है, bad cholesterol कौन सा के ओपर question पूछे गई है, गुड कोलेस्टिरोल आपका होता है HD HDL, high density lipoprotein, bad cholesterol होता है LDL, low density lipoprotein, याद रखना है आप लोगों ने, ओके, बैड कोलेस्टिरोल आप लोगों से पूछा है, तो देखिए LDL, HDL, platelets, या चायलो, micron, बैड कोलेस्टिरोल हमारा low density lipoprotein होता है, और गुड कुछे तो आप क्या कह देते, HDL, जो है हमारा इन में से जो है कौनसा no true, सही नहीं है, मतलब ही कौनसा wrong है, कौनसा untrue है, कौनसा false है, बताइए, water soluble form of iron, iron का water soluble form इन्होंने खाय कि ferrous होता है, जो FE 2+, होता है, ferrous जो होता है, ये water soluble होता है, कि आरे आरे इन स्टोर होता है, बोडी में ferritin की form में, आरे ट्रांसपोर्ट हो लगे, डिस फैरियोग्जामीन पड़ा था ना, आप लोगोंने, आरे इन की पोईजिन में, कौनसा आता है, डिस फैरियोग्जामीन, है ना, डिस फैरियोग्जामीन आता है, तो यही गलत हो क्या option D, है ना, अंटिडोट तो, प्रोटामिन सल्फेट तो, आपका, जो है, ह अपने था है, प्रोटामीन, हिस फैररिय। फैरियोग्जामी प्राता है को अंटिडोट तो, आरे इन के लोगोंने, य destruction की फो में हमने ब्लटनाप में सब्सि पन का अहुज़। या फिर आंटी हाइपर लिपीडिमिक बोल दीजी वही तो कम करती है तो कौन सी दे रखे देखी स्टाटिन्स तो बिल्कु सही है चमजी को रेडक्टेज इनिबीटर्स में आपके आते हैं यहीं आते हैं तो ऑप्शन तो यहीं राइट हो गया स्टाटिन्स हो गया बाग्क करEंट ब्लड खूट 쿠की औंड को ब्लाड कुच़ के दिए अन्ट मॉस हें तो अच एंड करेंगी तो क्या कर एंड कि कोई्वैंट करेगी फ्रमेशन और ब्लड क्लोड कुट की एंडकोर करीड के सैह तो लिए ęd इंड रीट कंडिशन गर से सबीड देप वेंग का anticoagulant तो आपसे पूछान में से कौन सा anticoagulant है बाकी कहानी तो anticoagulant के बारे में आपको बताया हुआ है किसके लिए यूज किये जाते हैं anticoagulant है तो question बड़ा बना दिया बाकी आपसे पूछा कौन सी ड्रग है जो anticoagulant में आती है कोडीन दिया है एस्परिन दिया है वार्फरिन सोडिय में टेस्टोस्टिरोन तो simple anticoagulant में आपका वार्फरिन आ जागा जो आपका जो औरल anticoagulant में आता है वार्फरिन है और जो है यह कोमेरिन डेरिवेटिव होता है वार्फरिन क्योंता है कोमेरिन डेरिवेटिव होता ह इरिथ्रो पोलिटीन है यूरो काइनेज है डासमोप्रेशिन है आपका क्लोपी डोग्रिल ओके तो आपका जो आंसर ऑप्शन डी हो जेगा निक्स्ट ड्रग कॉंबिनेशन वॉर्फेरिन विटामिन के रिजर्ट्स in a specific interaction identify देखिए वॉर्फेरिन हमारा क्या है ओरल एंटी को एगुलेंट है क्या है और जो विटामिन के होता है यह क्या करता है जो क्लोटिंग फैक्टर के अक्टिवेशन के लिए रिक्वायर होता है 2, 7, 9, 10 क्लोटिंग फैक्टर में आपको बता रखे है 2 होता है 7 होता है 2, 7, 9 और 10 क्लोटिंग फैक्टर के अक्टिवेशन के लिए रिक्वायर होता है तो मतलब कि क्लोटिंग में help कर रहा है देखिए यह तो anti-coagulant है और यह coagulation में help कर रहा है तो इनका क्या interaction आपको दे रहा होगा आपको और वैसे भी वार्फिरिन के लिए जो आपका एंटिडोट होता है वो विटामीन के होता है तो आपका ये अंटागोनिस्टिक इंटरेक्शन है इनकी ऑप्शन ए मेरे साफ से आपको क्लियर है नेक्स्टे विच ड्रग पॉजस मायोपैथी एट क्लिनिकल मायोपैथी को सकराती है कौन सी ड्रग आपको आपके जो स्टाटिन्स होते है न तो ये आपके रैप्डोमायलोसिस करा देते हैं मायोपैथी को सकरा देते हैं स्टाटिन्स तो स्टाटिन्स कौन सी दिया आपको आपको आप्शन्स में आपका बी राइट हो जाएगा ओकी तो आपकी जो आरन की प्रेपरेशन में आते हैं तो आरन डेक्स्टरन जो है यह प्रेंटरल थिरापी के लिए आता है तो यह ओप्शन भी हो जगा आरन डेक्स्टरन होता है एक होता है आरन सोर्बिटोल सिट्रीक एसिड आरन सोर्बिटोल सिट्रीक एसिड ओके आरन सोर्बिटोल सिट्रीक एसिड जो होता है यह भी आपका प्रेंटरल आरन आता है तो आपका जो है आरन डेक्स्टरन हो गया बाकि तीनों औरल आरन के औरल जो preparations होती है इसके एक्जामपल्स दिये गए आप लोगों को के निक्स्ट क्वेश्चन है adverse effect of oral iron preparations देखे ओरल आयरन प्रेपरेशन जो है इनके क्या-क्या adverse effect देखने को मिलते हैं यह आप लोगों से पूछा गया है तो इसके देखिए आप options देखें डिस्पनिया दिया है epigastric pain, palpitation, joint pain देखिए आपके जो oral iron preparations होती है तो इनके adverse effect में आपको epigastric pain देखने को मिलेगा ठीक है option B होजेगा अपिगेस्टिक pain होता है नोश या वामटिंग यह सबाता है option B होजेगा लिपोप्रोटीन दा ट्रांस्पोर्ट कोलेस्टेडोल फ्रों पेरिफेरल टीशू से लिवर में चैलो माइक्रोन है HDL है high density lipoprotein LDL low density lipoprotein very low density lipoprotein VLDL तो यह होता है हमारा HDL होता है high density lipoprotein option B next question identify the anti hyperlipidemic drug which act as bile acid sequestrant तो anti hyperlipidemic drug का classification से question है okay bile acid sequestrant में कौन से ड्रग आती है simvastatin is statin which is HMG core reductase inhibitor colesvalum is the answer of your question option B होजेगा bile acid sequestrant में आपका option B colesvalum आजेगा बाकि niacin और clofibrate दिया है तो आपका answer क्या हो गया option B होजेगा bile acid sequestrant is colesvalum option B अब देखे थोड़ा सा classification भी आप लोग पढ़ लिजीए जो आपकी anti hyperlipidemic drug का तो इसमें एक तो आपके statins आते हैं that are HMG core reductase inhibitor जिसमें lovastatin, simvastatin, pravastatin, atorvastatin, rosuvastatin these are statins which are HMG core reductase inhibitor bile acid sequestrant में एक तो आपने colesvalum देखा एक colesterum and colestipol आता है फिर तो activate lipoprotein lipase जो lipoprotein lipase को activate कराते हैं इसमें आपके fiberic acid derivatives आते हैं इसमें आपका nicotinic acid आजेगा आदर्स में जो आदर्स ड्रग उसमें आजटिमाड गूगूलिपिड आता है इसमें निक्स्ट है हमारा जो दर्सक्राइब जो है इनका एक इंपोर्टन जो है हमें देखने को क्या मिलता है कि या रप्डो माइलसिस करा देते हैं तो कहरें कि इन में से कौन सी ड्रग है जो इसमें मैं सबस्ट करा देगे जब स्टायट न सी कोम करें आजिक प्रेस्क्राइब करें तो रैपडो माइलसिस करा दें नहीं एब ये जाट हम यह उनीं हो जएगई थे तो हमारा जो यह जैम फिब्रोजिल फिब्रिक ऐसी डेरिवेटिव जो होता है ना इसको अगर स्टाइटेंस के साथ में देते हैं तो रैप्डोमाइलिस प्रोड्यूस करा देता है उप्षन ची हो जाएगा ओके जैम फिब्रोजिल नेसे फैरिटिन क्या है को एंजाए में स्टोड फोम और नोन प्रोटिन मोर्टी आइसो एंजाएम तो आरन के बारे में अभी हमने स्टार्टिंग में ही देखा था कुन सी बात सही लिखी है तो उसमें देखा था हमने कि आ आप लोगों का स्टोरेज फोम और इंदा बोडी तो वहीं पूछ लिया स्टोर होता है किसकी फोम में तो यह इस रों में पूछावा क्वाशन है फैरिटिन हीम फैरस फ्यूमरेट गलोबिलीन है ना तो इस रों में ट्वंटी ट्वंटीवन में दो होजा दिक्किस वाले बृटिश एंटी लावेश हाइड डाइमर का परोल जिसको बोलते मर्करी के पॉज़्रिंग में देते हैं ट्रॉपिन दिया है प्रोटामीन सल्फेट और डायक्यूमरोल तो प्रोटामीन सल्फेट इस दा एंटीडॉट फोर हेपरिन हीपरिन का एंटीडॉट है आपका option c next question is used to treat तो फेरास सल्फेट जो होता है फेरास सल्फेट किसके लिए उस करेंगे जो आपके oral preparation होती है आरन की उसमें आपका फेरास सल्फेट फेरास gluconate फेरास fumidate सब आते हैं तो किसके लिए उस करेंगे और एंटिक वार्फेरिन करें अब उसको क्या ड्वालाप होगा रुमेटोड अट्साइटीज की प्रोब्लम होगे उसको विच वन ओव दा फॉल्विंग ड्रग वुड भी कॉंट्रा इंडिकेट इन में से कौन सी ड्रग उसको नहीं दी जाएगी अगर मतलब की जिस द्रग की वार्फेरिन के साथ में इंटरेक्शन होगी उसी को नहीं देंगे तो ब्लीडिंग के चांस ज़्यादा हो जाते हैं तो आप्शन है हो जगा आपका एस्परिन कोंट्रा इंडिकेटेड है दीके कॉंबिनेशन ओफ एस्परिन वार्फेरिन रिजल्टी ने सिगनिफिकेट इंक्रीज इन रिसक ओफ ब्लीडिंग निस्ट है जीपी सैकंड भी थड़ एंटागनिस्ट ओल एकसेप्ट सारी की सारी ड्रग आती है इस कैटेगरी में जीपी सैकंड भी थड़ एंटागनिस्ट में एक को छोड़कें तो इसमें कुनकों सी आती है ड्रग याद रखना एक जीपी सैकंड भी थड़ एंटागनिस्ट में हमारे थीं ड्रग आती है एकसी में आता है टिरोफी बैन आता है एप्टी फीबाटाइड आता है क्लोपी डोग्रिल नहीं आएगा निक्स्ट वेस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट कोनगों से बताए दो होता है उसके बाद होता है साथ दो साथ नौ और दस ठीक है दो सात नो दस क्लोटिंग क्या अक्टिवेशन के लिए रिक्वाइड होता है तो इसमें आपको 9 दिया 10 दिया है टू दिया लेकिन इसमें 3 आप से एक्सराप्ट पूछा तो और सी हो जगा फैक्टर नमबर 3 तो यह MPSC में रिसेंटली पूछा गया कोईशन है निक्स्ट एवन अमंग दे फोलिंग ड्रग इसे विटामिन के का एंटागनिस्ट कौन सा है तो मैं आपको बताते है वार्फेरिन का जो एंटिडोट है बलगा लो एंटागनिस्ट बता दो तो वार्फे सब्सक्राइब निक्स्ट एया विटामिन की एस आसोसेडिड विद तो वीतामिन क्या कराता है बलड की क्लोटिंग पलिगरा जाते हैं हम्प्रज हो जाता है यह लिख़व है विटामिन की अक्टिवेशन करा तो hyperlipidemia नाम से ही पता लगाई है hyper मतलब ज्यादा lipidemia मतलब lipids blood में जो lipids का level ज्यादा हो जाता है किसका एक्सिस ज्यादा होगा क्या ज्यादा होगा cholesterol and triglycerides free fatty acid glycerol ketone body cholesterol and triglycerides का level ज्यादा हो जाता है next है inoxaparin, parin वाले देखिए inoxaparin, parna parin यह parin वाले क्या होते हैं low molecular weight, unfractionated, oral anticoagulant, vitamin k antagonist these are low molecular weight, low molecular weight, parin होते हैं parin वाले ड्रग आते हैं इसमें inoxaparin आपको दिया है तो देखिए low molecular weight, parin इसमें सारे parin वाले आएंगे inoxaparin, raviparin, nadroparin, dalty parin, parma parin, parna parin होता है यह यह पैम-parin होता है, यह पैम-parin है, पैम-parin होते हैं तो यह सारे आपके parin वाले होते हैं low molecular weight, parins, parins, parins इसमें parin आ रहा है ना, ने सा clinically used oral anticoagulant तो oral anticoagulant बताएं कुन सा है, acinocomerul inoxaparin, parin, tinzaparin, hyparin तो यह तो low molecular weight, parin हो गए और यह आपका ही parin हैं तो oral anticoagulant में तो आपका acinocomerul बच गया option ही, है ना नेक्स्ट आपका है lipoprotein with the fastest electrophoretic mobility and lowest TG content, ओके? ट्राइगलिस्ट्राइड कंटेंट बहुत कम होता है, देखे VLDL very low density lipoprotein, HDL high density lipoprotein, LDL low density lipoprotein या चायलो-maikron, तो यह होता है हमारा HDL high density lipoprotein जो होता है, इसमें सबसे कम TG content होता है, ट्राइगलिस्ट्राइड कंटेंट होता है, नेक्स्ट है heparin prevent blood coagulation, heparin जो होता है हमारा parental anticoagulant में आता है, तो यह anticoagulant blood की coagulation को prevent करता है, बिल्कुसे यह कैसे करता है, mechanism क्या है, inhibit thrombin catalyzed conversion of fibrinogen to fibrin precipitated blood calcium thereby prevent coagulation reaction convert ionized calcium by chillation inhibiting enzyme reaction, तो क्या करेगा, inhibit करेगा, thrombin catalyzed conversion of fibrinogen to fibrin, option A right हो जागा, यह भी ISRO में पूछावार 2017 में, दोहर 17 में जो ISRO का paper था उसमें एक question पूछा हुआ था, next है which of the following is human plasma lipoprotein कोन सा है, high density lipoprotein है, low density lipoprotein, chilomacron, देखे, सारे ही है, option D हो जागा, right, next question of which of the following statement is true, कौन सी बास सही है, अभी options तो दिखाईए हमें, देखे, aspirin inhibit platelet aggregation, देखे, aspirin प्लेट के अग्रिशन करेगे, cause gastrointestinal bleeding, this may be hazardous in anti-coagulated patients, high dose of salicylates have synergistic hypoprothrombinemic actions and also displaced warframe from protein binding site, aspirin low dose में अपना anti-platelet action जो होता है ठीक है, वो दिखा देती है, thromboxene की synthesis को, aspirin 75 to 150 mg की dose में जो होती है erme अपना anti-platelet action के system dominant inhibits हो गोजब सर्थम्बोक्थे संतिकों wallet करे़ना तेत है । गरिए है, компonsum ko inhibit got phylumimmer Adoles把 the Congratulations on the देती है तो बिल्कु सही anticoagulated patients में हजार डाज होता है जैसे हम लोगों ने देखा था कि warfarin अगर किसी patients को दे रहे तो आइस्परिन नहीं देंगे तो यह सही लिखा हुआ है फिकर एक पलोरम फैनिकोल इरिथ्रो मैसिन साली कोक्सिप सिमेटरीन अलोपिरनोल अमिडेरोन मैटरनेड़ तो इनिबेट वॉर्फिंग के मेटाबोलिजम को इनिबेट कराती है यह ड्रग तो देखे दोनों ही स्टेटमेंट साही लिख्यों में इसमें ऑप्शन सी हो जेग कि देखे इत्रो पॉर्टिन गलाइको प्रोटिन होर्मोन नाचरली प्रोडूस बाइर ट्यूबलर सैल्स ऑफ किड्नी डाट स्टिमुलेट आर्बसी प्रॉक्शन नहीं तो ट्रैनिक्जामिक एसेड क्या होता है ट्रैनिक्जामिक एसेड ओप्शन देख लिए आप लोग है एंटी फिब्रिनोलिटिक्स है ओके तो ऑप्शन जो है एह हो जगा ट्रैनिक्जामिक एसेड क्या है एंटी फिब्रिनोलिटिक होता है तेक एंटी फिब्रिनोलिटिक्स जो है इस ड्रक्स क्या कराती है इनिबिट कराती है प्लास्मिनोजन के अक्टिवेशन को और डिस करेंगे तो तोड़ना साथ, तो यह होता है फ्लाजमिरोजोण को अक्तिवेट करते हैं लेकिं जो एंटी फिपिविंडि BLACK काम होगा इनका इसकी द्रॉगन परोटीनि नहीं अगर फिबिरोनितिक्स की ऑवर्डोस हो जाए जैसे इसमें आप लोग पढ़ते हो फिबिलोस में अब उसकी कि कि जो है इसकी पॉज़निंग है ओवर्डोज होगे तो क्या दोगे तो इस टाप से क्वेशन बनते हैं ठीक है तो आप मतलब की हमारा इसके एक्जांपल आप देख लीजिए अप्सालन अमिनों के प्रोईक एसे ट्रानेग्जामिक एसे और अप्रोटीनी इस आर एंटी फिब प्रोउडिक्स के बारे मुअ बताया था ना फिब्रिनो लीटिक्स या थ्रॉम्बो-लीटिक एकी बात है मतलब कि थ्रॉम्बो-लीटिक मतलब करेंग ब्रेक-दाउन कराऊंगी तो जो है इनमें कॉन सी फिर्ग के एपरेणaut kid restoration anticoagulant warfarin is oral anticoagulant vitamin k तो आपका coagulation कराता ही है क्या बचा option anis triplase बच गया option c right हो जगा आपका ओके thromboletics में anis triplase आ जगा देखे thromboletics agents plasminogen activator होते हैं ओके यह क्या करता है plasminogen को activate कराते that convert zymogen plasminogen को active plasmin में convert कराएंगे जो degrade करता है fibrin को ओके next question all are fibrinolytics fibrinolytics accept fibrinolytics मतलब plasminogen activator thromboletics है यह तो इसमें देखि स्ट्रिप्टो काइनेज आता है बिल्कुल आता है यूरो काइनेज आता है ल्टी प्लेज आता है अप्सालों नमीनो कैप्रोइक आसड़ तो हमने antifibrinolytics में पढ़ा था है ना antifibrinolytics antifibrinolytics में पढ़ा था हमने इनिबिटर होगा आक्टिवेटर तो आपके स्ट्रिप्टो काइनेज यूरो काइनेज हो जाएंगे है ना तो confuse नहीं होना टैनिग्जैमिक एसिड आपका antifibrinolytics है प्लास्मिनोजन इनिबिटर होता है option C right होजेगा मेरे साब से आपको clear है ना antifibrinolytics मतलब इनिबिट प्लास्मिनोजन अक्टिवेटर डिजलोशन अफ क्लोट और इस ने परिए निग्स्ट वाले ड्रग आती है इसमें इनक्सा परिन बिलकुल आएगा रवी परिन आएगा लापी रुडिन नहीं आएगा ना ओप्शन भी आपसे नोट पुछा होँ है जैस ओल अफ फोलिंग आर एंटी प्लेटले ड्रग एकसेप्ट एक को छोड़के सारी एंटी प्लेटलेट है ऐस्टाइल सालेसिलिक आइसिड इस एस्प्रीन होती है एंटी प्लेटलेट इस पैरासीतामोल टिकलोपीडिन डाइ क्यों नहीं होता है अंटी प्लेटली बाकी तीनों हो जाएंगे करें क्लिकल इंप्लेटलेट ड्रग आपको लिखी भी एस्परिन आता है इसमीं नेक्स्ट है यह आपके एंटी प्लेटलेट है प्लेटलेट का एग्रिगेशन को इनिविट करेंगी है ना उनको एग्रिगेट नहीं होने देंगी आस्प्रिन क्लॉपीड और टिक्लॉपीडिन तो यह सारी आजेंगी इसमें all of the above नेक्स्ट क्वेशन है तो यह एंटी प्लेटलेट ड्रग फिर से लिख दिनोने तो यह ज अहिंग देङके अपरा उसक् significative को एंटीडो आपको क्या अताएं था वहılanट हैं रही हमने विटामिन के देखा था है ना और हिपार इन्ड एंटेडोट विटामिन के ओप्शन की होदेगा में निक्स प्लेंखिश को इस यह ढूदि हो घुंसी बा health स्ट्रे recombinant tissue plasminogen activator होता है यह produced from recombinant DNA technology all देखिए सारी बात यह fibrinolytics के बारे में लिखिए है तो सारी ही बात है सही लिखिए हुए है option D हो जगा all next fibrinolytics is not used in acute MI myocardial infraction deep vein thrombosis stroke hypertensive crisis में नहीं यूज़ करेंगे बाकि तीनों conditions में यूज़ किये जाते है next in blood clotting में finally क्या होगा thrombin convert होगा prothrombin में fibrin convert होता है fibrinogen fibrinogen से fibrin prothrombin से fibrin तो fibrinogen से fibrin बनता है ना last में तो option C होज़ेगा आप लोगों का blood clotting आपको पता ही है तो इसमें देखिए prothrombin जो inactive form होता है thrombin का that is present in the plasma thrombokinase convert काता है prothrombin को thrombin में thrombin क्या करेगा एक्टिवेट काता है fibrinogen को fibrin में next three है clotting factor factor number nine is otherwise known as factor number nine को क्या कहेंगे Christmas factor heigman factor libyal factor stwart power factor factor number nine is known as Christmas factor okay factor number nine Christmas factor is one of the serene protease of the coagulation system it belongs to peptidase family as one deficiency of this protein cause hemophilia b okay इसा चाइलो माइक्रोन आर फोर्मड कहां बनते हैं यह option देख लें in small intestine liver stomach या kidney तो यह बनते हैं कहां पर small intestine next rn is a component of hemoglobin lymph pancreatic juice gastric juice rn is a component of hemoglobin option a parental anticoagulant हमें पता ही है हिपारिन होता है warfarin तो आपका oral में आजेगा penicillin का यहां पर क्या काम है fenendione भी आपका oral में आजेगा भी classification में आगा आपको दिखा देते हूं परेंटरल में हिपारिन आजेगा option d 45 year old patients develop severe thrombocytopenia due to unfractionated hyparin so the best alternative anticoagulant देना है lapirudin epsiximab eurokinase या plasminogen तो इसे देंगे lapirudin देंगे option a vitamin b12 and folic acid as used in treatment of the vitamin b12 and folic acid जो है किसकी treatment में देंगे विटामिन b12 of folic acid के deficiency से megaloblastik anemia हो जाता है तो किसकी treatment में दोगे में लगव में लगव में लिए तो दी जाएंगे न option a हो जेगा next oral iron preparations uses hematinic तो oral preparations में फैरा सलफेट आता है फैरास gluconate फैरास fumerate तीनों ही आजेंगे option d हो जेगा all next है which of the following is correct about vitamin के vitamin के blood की clothing के लिए coagulation के लिए required है देखिए fat soluble vitamin होता है बिल्कु सही है vitamin b और सी तो water soluble होते हैं fat soluble में vitamin a d e के आपको पता ही है इतना इतना देखिए बिल्कुली simple चीज़े तो में पता ही है विटामिन के coagulation कराता है बोथ हो जाएग option c है निक्स्ट ऑरल एंटिकोगौ немец ऑर्षे व्प्रि जयसे होता है किसको एटेगानाईई करता है डबलूबीस घॉमपल है आरबीस रड बलड सेल्स हो जहेगा जो एस टी माइब डेदी वॉलेस्टेड़ोल लेवल कैसे से रिडीूस कराते है लेवल को एस टी मैसँ निपित हमगी कोय रिडक्टेज इनीबिटर तो हम्गी कोया ड़क्टेज इनीबिटर दीजर स्टैंश ब पोस्ट इस्ट इंडियूस करें लिपोपरेटन लाइप पेस्ट तो आपका अंसर ओजएगा ओप्शन बी नेक्स्ट विच फोलिंग ड्रग इनिबिट आचमजी कोई रडक्टेस इनिबिटर सार्स्ट इन्स ओप्शन देखिए प्रबिको लौवा स्टाटिन मिल गया हमें स्टाटिन क्या करता है अचमजी कोई क्या है अचमजी कोई में होता है अगर आपसे पूछा जाए तो कभी तो इस को सब्सक्राइब तो इस को इनिबिट करा देते हैं है न तो यह एक होता है आपके आचमजी कोई रडक्टेस एंजाई में यह एंचमजी को यह जो है HMG-Co-Enzyme A, 3-Hydroxy-3-Mithryl-Co-Enzyme A का जो Mivalonate में Convert होता है तो यहाँ पर आपका होता है Enzyme HMG-Co-Reductase तो यह इसी को ही हमारे statins inhibit करा देते हैं समझा गया है बापको तो यह है आपका statins का काम तो और यह step ना rate-limiting step होता है cholesterol की synthesis में next question है which one of the following is pro-drug atorvastatin, simvastatin, rosuva या fluva this is simvastatin which is pro-drug next step which of the following is not oral anticoagulant नहीं है warfarin होता है hiparin तो आपको पता यह parental है आग जाने की जरुरूरती नहीं है बागे phenindione यह भी आपके oral में आते है hiparin is parental तो अभी classification मिल जाएग हमें आगे formation of rbc from bone marrow is cold ठीक है bone marrow सो जो rbc की formation को क्या कहेंगे erythropoiesis coagulation diation बिल्कु सिंपल देखे erythropoiesis हो जाएग इससे simple क्या होगा next step which of the following statement is not true about regarding jam fibrogil jam fibrogil is fibric acid derivative तो आपके जो anti hyperlipidemic drug में पढ़ते हो आप लोग fibric acid derivative में jam fibrogil mpsc का recently question है no true कौन सी बात गलत है देखे agonistat pp arl alpha nuclear receptor markedly reduced circulating vildian and trigly decreased synthesis of lipoprotein lipase with statin it increased chance of myopathy तो आप मैंने आपको बताया था jam fibrogil statins के साथ में abdomyolysis करा देता है तो बात सही है देखे lipoprotein lipase की synthesis को decrease नहीं कराती है ना तो यही गलत लिखा हुए बाकी तीनों बाते सही लिखी हुए है तो यह lipoprotein lipase को तो हमने देखे activate कराएंगे तो सिंस को decrease कहां से करा देंगे option 3 आपका right हो गया next है hemoglobin easy तो hemoglobin क्या है एक carbohydrate है antibody है WBCR protein है बिल्कु simple hemoglobin क्या है हमारे प्रोटीन ही तो है option D हो जेगा आपके जो fibrinolytics में हमने देखे थे न स्टिप्तो काइनेज यूरो काइनेज उसमें आपका अल्टी प्लेज भी आता है next है following drug stimulate erythrogenesis erythrogenesis को stimulate करते accept एक को छोड़के iron dextran vitamin b12 folic acid stimulate करेंगे accept method rixate next question है intravenous iron preparations तो iron sulfate iron fumarate तो iron जो है intravenous में तो हमारा आता है iron dextran और iron sorbitol citric acid complex देखा था हमने न तो यह हो जगा intravenous पूछा option D हो जगा next which one of the following is C allo glycoprotein heparin adrenal erythro protein या serotonin C allo glycoprotein is erythro protein option C next which of the following is anti-coagulant anti-coagulant बताइए proprenolol fentanyl heparin या streptokine is anti-coagulant is heparin which is parental anti-coagulant option C हो जगा drug used as oral anti-coagulant oral anti-coagulant में heparin is parental delta parin is low molecular weight heparin inoxa parin is low molecular weight heparin तो dicumerol is the answer of your question option C right हो जगा है न यह मिल गया हमें classification तो कि parental anti-coagulant में हमारा heparin low molecular weight heparin हाते हैं heparinoids में heparinsulpheta जिका डेना parinoids आता है lapirudin and crude oral anti-coagulant में comarin derivatives आते हैं जिसमें हमारा warfarin होता है comarin में bis hydrocomarin में dicumerol warfarin sodium acinocomeron nicomelin या ethyl biscomacetate indian di-on derivatives में farindione है न next which of the following does not inhibit platelet के aggregation को inhibit नहीं कराता aspirin, sulfine, parazone, benzoic acid, indomethacin तो does not inhibit platelet aggregation तो यह आपका option C हो जगा benzoic acid next है platelet aggregation is inhibited by all except aspirin, clopidogrel, apt NFI fiber tide इसमें thromboxane A2 जो है platelet के aggregation को inhibit करेंगी सारी की-सारी drug है ना तो यह तो platelet को aggregate जो है थ्रोंबोग्वोग्जन A2 तो क्या करता platelet को aggregate कराता ना thromboxanes thromboxanes क्या करा रहे थे तो यह तो platelet AC aggregation platelet को aggregate कराते ना तो यही प्रोटन पंप इनिबीटर के बारे में क्वेशन है तो प्रोटन पंप इनिबीटर में हमारे प्राजोल वाले ड्रग आते हैं वाले में उसने प्रोटन पंप इनिबीटरर में नहीं आपका आपका प्रोटन पंप में प्रोटन पंप इनिबेटर वही रही हो जगा हम आपका तो जे सब विच आश टू ब्लोकर इिनिवेर एंजाइम तो कॉन सा आश टू ब्लोकर अजग लिवर एंजाइम कोücht मुरोग करें गा एंजाइम इनिविटर होती ऐस da । इनिविटर होते कौन सी है से म candidate hiztodine देखें पहले तो हैस टू ब्लोकर में देख है आपकी तो इन में से जो ड्रग दी हुई है वो कि है नोट आइप ओ जो लगजीटीव नहीं है विचार ड्रक्स अब देखिए कह रखे कि इसमें से जो है कौन सा लैक्जेटीव नहीं है आगे तो लैक्जेटीव के बारे में बताए हुए कि लैक्जेटीव क्या कराते हैं लैक्जेटीव के बारे में बताए है यह ड्रक्स होती है प्रमोड कराते है वैक्जेटीव को उन्यकों क्या जाता है तो लाक्जेटीव के लिए आपका यजाता दो को माइन्य की ब appel यक्जेटीव में नहीं करता है लॉपिरमाइड, डॉक्यूसेट, सैना या लैक्टिूलोस देखें डॉक्यूसेट जो है या आपका लैक्जिटिव में जब क्लासिफिकेशन आप लोग देखते हो तो स्टूल सॉफ्टनर में डॉक्यूसेट आता है सैना भी आपका स्टिमूलेंट परगेटिव जो आते हैं उसमें हमारे अंत्रकुनोस में सैना आजेगा लैक्टिूलोस जो है हमारा ओस्मोटिक परगेटिव में तो सारे के सारे आता लेकिन लॉपिरमाइड इस एंटिमॉटिलिटी ड्रग जो होती है न उसमें आपका गैसट्री के सिक्रेशिंघेटि को रीड़्यूस कराएगी कौने ड्रग इसंटली पूछा गाया क्वैशन है कलारित्रोमाइशुट्रॉमयसिन है मैगनीशियम हइड्रोकसाइड स्लहाइड होता है मिल्क औ पर pinned है उसे बोला जाता है न समेतिरीन ह्या जिनिब्क शूहाइ के लिए बाउल को इवैक्वेट करने के लिए और ली दिये जाती है कौन सी ड्रग इटी बीपी में ये भी क्वेशन पूछा हुआ है मतलब कि डी फैकेशन के लिए इंको यूज किया जाता है एंटि डारियल एंटि एमिटिक है ड्रग यूस्ट इंड्यूस वॉमिटिंग यह लाग्जेटिज और कथार्टिक्स तो यह आपके जो है जो बाउल एलिमिनेशन को प्रोमोट कराएंगे तो यह आपके लाग्जेटिव सिंपल लाग्जेटिव की डेफिनेशन आप लोग तो यह laxatives and cathartics हो जाएंगे, तो आपका अंसर हो जाएगा, option 4, next which of the following is true में से कौन सी बात सही लिखी हुए बताईए, milk alkalis syndrome is related to calcium carbonate, calcium carbonate जो CACO3 होता है, यह milk alkalis syndrome से related है, तो यह बात बताना है कौन सा true है, next side effect magnesium hydroxide, जो होता है MgOS 2i, इसका side effect कराकर lose motion करा देता है, side effect aluminum hydroxide का ब तो बताना है कि कौन सा सही है, यह फिर सारी ही सही है, है ना, देखे, यह सारी बाते सही लिखे, milk alkalis syndrome related to calcium carbonate से, magnesium hydroxide lose motion करा देगा, aluminium hydroxide constipation करा देता है, all आपका अंसर हो, जेका option D, next proton pump inhibitor के बारे में, PPIE proton pump inhibitor, प्राजोल वाली ड्रग लाइक ओमी प्राजोल, लैंसो पारिडीन, बैंज, इमिडाजोल, बैंज, थायाजोल, ऑक्सिंडोल, इसमें, बैंज, इमिडाजोल, रिंग होता है, आपके, PPIE proton pump inhibitor, लाइक, ओमी प्राजोल में, ओके, नेक्स्ट क्वेशन है, प्राप्टिक अलसर करने के लिए, प्राप्टिक अलसर है, उसको ट्रीट लाइक सिमेटरीन दिया जाता है, सिमेटरीन, रेंटरीन, वाले एक्स्टू ब्लोकर होते हैं, तो एस्टू एंटागनिस्ट हो जगा, ऑप्शन सी, नेक्स्ट तो इसमें डग प्राप्टिकल से की ड्रुक क्लासिफिकेशन लिखा है, इसमें तो आती है, डेक्शन ऑफ ग पिपियाइ के प्राजोल यको प्राजोल लैननसोह प्राजोल पैंटो प्राजोल रधी प्राजोल इसमेट कॉलिय और देचाल नेक्योंगा इंक्ट्रॡनर वोकर भी केरiशन साहते यह क्या करेंगे acid को neutralize करेंगे acid को तो मतलब क्या है यह क्या होंगे antacid क्या होंगे base होंगे है ना तो देखिए इसमें antacid में आपके systemic और non-systemic सिस्टिमिक में sodium bicarbonate sodium citrate आता है और non-systemic magnesium hydroxide हो जिए magnesium trisilicate aluminum hydroxide gel होता है megalgrade calcium carbonate इस अब आपके non-systemic antacid में आते हैं फिर आपकी एक टाइप एक category होते हैं ulcer protective होते हैं तो यह आपका classification है next question which of the following drug act as an ulcer protective agent तो अभी हमने देखा ulcer protective में कौन सा है था sodium citrate दिया ambroxol दिया सुक्रालफेट सिमेटरीन तो यह आपका सुक्रालफेट आता है option आपका three right हो जिएका MPSC में पूछा गया question recently ulcer protective में सुक्रालफेट और colloidal bismat substrate आता है सुक्रालफेट आता है Osmotic laxative, bulk laxative, emollient laxative, sodium picosulphate आपका आता है diphenyl methanes में आता है तो diphenyl methanes आपके stimulant laxatives में आते हैं तो sodium picosulphate का है हमारा stimulant laxative हो जाएगा option A आपका right हो जाएगा निक्स्ट है तो एक classification लिखा हुआ है आपके जो laxatives का classification उसमें आपके bulk forming agents आते हैं bulk forming agents में आपका dietary fiber में ब्रैन आ जगा, psyllium, e-sub-gol, methyl cellule जो आपसे पूछ लेंगे, e-sub-gol क्या है, bulk forming laxative होता है है ना इस टाइप से options निकालके अभी जैसे हमसे पूछा हुआ था कि देखे liquid जैसे अभी पूछ लेंगे docusate क्या है तो stool softener में आता है मतलब stool को soft करा देते हैं इसमें docusate और liquid paraffin आता है stimulant purgative इनमें डाइफिनाल मिथेंस में फिनॉफ्थलीन भी सेकोड़ाइल से पूछा हुआ था एंधरा किनोंस में सैना कैस कहरा आता है 554 के यूज किये जाती है इनमें जिसमें टिगासी रोड आजेगा fixed oil में कैस्ट्रोल भी कैस्ट्रोल भी क्या है stimulant purgative में आता है फिर osmotic purgative में आपके magnesium salt में magnesium sulfate आजेगा magnesium hydroxide में magnesium hydroxide आता है और आपका जो है sodium में sodium sulfate sodium phosphate आजेगा sodium potassium tartrate इसमें आता है और lactulose या आपके उस्मोटिक परगेटिव नेक्स्ट है all of the following stimulant purgative accept तो stimulant purgative है सारे के सारे stimulant purgative है एक को छोड़के 20 एकोडाइल तो 20 एकोडाइल आपका stimulant purgative में आता है बिल्कुल अटाइल में हमने देखा सायना सायना एंथ्रकिनोंस में आता है stimulant purgative है कैस्ट्रोइल भी आपका stimulant purgative में आया है फिक्स्ट्रोइल में आता है कैस्ट्रोइल लिक्विड पैराफिन लिक्विड पैराफिन किसमें आता है आपका स्टूल सोफटनर अना क्लासिएशन अमने आपको दिखा है या इस आपने लिकुविड पैराफिन आहिए आपके क्या होते हैं यह आपके स्टूल सॉफ्ट नर होते हैं तो स्टिब्लेंट परगेटिव में तीनोड रगाएगी एक जो है एक सप्ट में लिक्विड पैराफिन आजगा इस रो का पूछावा क्वेशन है नेक्स्ट फॉलूंग इस नाच्रल लाक्जेटिव नाच्रल आपका यूज होता है तो यह क्या करा देते हैं यह देखे तीनों ही चीज़े कराएंगे ओल हो जेगा डायरिया करा देते हैं नेक्सा ड्रक सप्रेसिंग नोजय और वामिटिंग को सप्रेस करेंगी बिल्कुल ड्रग है एंटी अमिटिक होंगी वह है ना ऑप्शन ए आप अपकी अंटिसेकोटिक ड्रक ना वो भी उसकी जाती है प्रोक्लोर १ीम्ट परिड़नल इक्साइबग में ए डेक्सायोंसे ना ऑप्शन वह बीकृप्रीज़ेश होती हैं ऑंडेन्सुस्ट्रोन ग्रैनिस सित्रोन बहुत इंपोरेंट ओंडसिट्रोन अट्जरों में आ जो डायाज़ेपिन्स एंड कैनाबिनाइट्स किये जाते हैं इस प्रोटन पंप इनिबिटर मोस्ट एफेक्टिव एंड गिवन पीपी आइस को यह एफेक्टिव होते हैं मतलब किस टाइम देना होता है हाफ आर बिफोर मिल विद मिल आफ्टर प्रोलॉंग फास्टिंग आ एक आपके एमेटिक जो एमेसिस और थैघ्ली आपके rebbe करेंगे तो यह ओंअ जो है वामिटिंग को इंड्यूज कराते हो एमेसिस कराते हैं तो यह एम किसी और व्यवांप आते हैं पूलूंग इलांग निजसे सबादिकल वाली ट्रुग का आप लोगों के निलासिएशि और दूसरे क्या होते हैं जो इसको नुट्रलाइज कराएंगी तो उसमें आपने सिस्टेमिक आटासेट देखें नोन सिस्टेमिक में सोडियम बाइक और नहीं आएगा साल करने के साल के समयस्टेमिक करते हो सीन देखें नोन सिस्टेमिक में सोडियम यूछा सैड में सॉडिय में सोडियम बाइक और डिय हिए इनके ड्री कीट आपकिने Aviation र slopes process कौघें चाहिए ओस्माटिक लोड ऊंट इंटास будете तो यह कौन से टाइप के आपके जो है ड्रक सा सलाइन काथार्टिक्स है लुब्रिकेंट्स है बल्क परगेटिव है तो बल्क फॉर्मिंग आजेंट्स तो ऐसा नहीं कराती है जो आपके यह कहरे है ओस्मोटिक लोड फिंटरस्टाइन बाइ अब्जोबिंग लार्ज क्वा पाइलोरी हेलिकोबेक्टर पाइलोरी ई कोलाई एक जियाडे लंब लिया तो ऐच पाइलोरी कराते है ना पैप्टिकल सर्कोज ऑप्शन बी राइट हो जेगा ने सब्सक्राइब और रिपीटिटिट और मोस्ट इंपोर्टन कोईशन बहुत बार रिपीट वा फाइफ ए पाइफ एस्ट्री एंटागरिस्ट ऑप्शन ए राइट हो जेगा ने सब फाइफ एस्ट्री एंटागरिस्ट यूजर न एंटी एमिटिक एज़ंट की इस दरों में पूछ लिया तो ओंडन से ट्रोन होता है आपका है ना ऑप्शन ने हो जगा बाकि डॉम पेरिडोन आप मैंने पर आपको जो लाङिशाटिकशन बताया तो चौवल की तो किसमें बॉटेंग पर्म फिरणय एस्टेयू इस्टियूत envol कुंट वर्मिटिक से एंट में होता है तो अब्लंग आठा नेशा आमेटिक्स स्टिमुलेट दे कि आपकी आंमेटिक्स होते हैं ना तो वो किसको स्टिमुलेट करेंगे CTZ की मुर्ट 주 आप्र ट्रिगर्जॉन, लंग से ब्रोंक्यों साटेक है तो CTZ को स्टिमुलेट कराते है ना option A आपने सिस्टेमिक और नोन श्टेमिक आप लोग पड़े थे तो नोन सिस्टेमिक में आपने यह था था यह तो आपको तो आपको सिंपल फूझागे आता है ऑप्षिन भी को इनिबट करने के लिए मौस्ट इफ्याइव ड्रग कॉन से अधिसा का प्रिवस क्वेशन है तो रांटडीन पायंजीपीन ओमिप्राजूल और फैमोटडीन तो देखिए मौस्ट जो इफ्याइव होता है वो आपके पी पी आई होती है हमिप्राजूल आजएगा पी पी लाइन एकस्पेक्टोरेंट कौन सा है तो यह क्वेशन भी देख लीजिए तो आमोनियम क्लॉराइड होता है उप्षिन ए राइट हो जेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है विच फॉलूंग इस यूज यूज लैक्जेटी इनमें से कौन सा लैक्जेटी है देखें सोडियम बा पताश्यम टाट्रेट दिया है तो आपका जो है लैक्जेटी में आपका आजेगा सोडें पताश्यम टाट्रेट आजेगा उप्षिन डी आपका राइट हो जेगा नेक्स्ट क्वेश्चन फॉलिंग टाबलेट नीट टेकर एंपटी स्टमक खाली पेट कौन सी इसमें से लेनी होती है कि पैंटो प्राजोल लोगे एस्परिन लोगे डिकलोफिनयक लोगे सिट्रिजन लोगे तो आपके जो पीपी आई होते हैं उनको प्रैफर करते हैं उनको लेना होता है तो आपके ऑप्शन ने हो जगा पीपी आई में प्रैंटो प्राजोल आपको दिया है प् altura के इस तो वैक बेस तो क्या होगे यह वीक बेस होते हैं क्या होते हैं उप्षिन का शक्र прав काउनटा रस दो Olie 12цы करेंगे को स्टामस्ट जब तो क्या क्या विक इस होते हैं तो कह बिए किया क्या चक्रेश का कॉन्हाइब यही पूछा हुआ तो यह क्या है आपका प्रोटन पंप पाम्प अप्शन आपको दिया है एस इनिबीटर तो आपके अंच्योटेंसिन कनवर्टिंग अनजायम इनिबीटर में आपकी प्रील वाले ड्रग आठ्यें कैप्टो प्रील अ लेसिनोप्रील इनालाप्रील कार्बोनिक इनन हइड्रेस इनिबीटर में तो हमारे कों सुवा गला नाestro आप्शाईयो में यह आपका यहोगा बैंट्प सिक्वाइट के लिए कुन सा इंस्ट्रीजन प्राफर करेंगे अट्रॉपिन मित्रीटरीट क्विकन सिक्लीट को लामीन हो जाएगा ना जाएन ऐसे यहाँ है ना ओप्शन टू से पहुज़ को लिग यहां पर तो क्या हो जाएगा आप्शन एक एक ड्रग यूज्ट बोट एंटेस्ट तो मैं आपको बता है एक ड्रग है जो आपके यहां पर संट्ब्स जो स्विशन होता है कहा जाता है यह जो यहां रखना है वह हमारा मैंगनेश्युम हाइड्रोक्साइड होता है मेगनिशयम् वॉट्फियक्ञ लॉटॉपिरमाइट तो इसमें लोपिरमाइट आपको दिखाई दिर आंटिमोटिलेटेटी ड्रग में आता है। निक्स्ट अंटिमोटिलेटी ड्रग में आती है। पूछोगे फॉलिउंगी इस नोट पूछा हुआ है नसर फॉर्मुला ओरस कंटेन तो फॉर्मुला जो है ओरस में जो है क्या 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 प्राजंट है निसील तो सब में ही दिया हुआ है है थे इस निसील के साथ में डेकस्ट्रोज एनीसील त्राइस ट्राइस त्राइस्ट्रेट डायज़रेटर गुल्नाहिड्रस यह उप्शन दी वाला राइट हो जगा है आपका ओके अन्ति स्कूरेटरी ड्रग जो प्यप्टिक अल्सर में यूज़ की जाती है सलफासालाजीन कैलशियम काबरेंट मेगनीशियम उक्साड यह आपका सलफासालाजीन एंटी सिक्रेटरी ड्रग होते पैप्टिक अलसन में यूज करते हैं विच बन ओफ दीज इस यूज़ यूज़ आज ऑस्मोटिक पर गेटिव तो ऑस्मोटिक पर गेटिव में कौन सा तो मिल्क ओफ मेगनीशियम हीड्रोकसाइड बिल्कुल आता है वैसे तो बाकि ऑप्षिन देखिए सेना सेना तो आपका जो है किसमें आता है सेना अंध्रकिनोंस ग्लाइकोसाइड में आप सेना पड़ते हो ना तो यह आपका स्टिमुलेंट में आ जाता है देखा ना तो किसमें डाय KIM दोगी इसको पैप्तिकल कव सर्में आपका भी होजेगा निक्स्ट है तो मेगाल्डेट करें हाइड्रेट कॉमपलैक्स होता है Hydroxy Magnesium Aluminate का that initially 리 die प्रट्ली विद्द आइस्प्ट D and really Pol Generally Christian rock all Be बताएगे नोन सिस्थी काबनेट था आ था अलुमिनियम घ्ट्रोकसाइड जयल मेगनिशम ट्राइसिलिकेट मेगनिशम अर्ट्रोकसाइड मेगाल रेठेट थे मेह दिया तो बहुतियों और अप्षैड नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंथाटिक डाय सेकरेड कंटेनी जिसमें गलक्तो और और प्रक्तो अवर्क्तो अधान है तो यह क्या है ऐससे को ढूकोश्ष uh Oh आसके फॉमला आप लोग नहीं देखा हूँ उसमा गुलुकोश करते क्विध केके संथलन Toni सब्सक्राइब करेंगे तो क्या होगा यह करेगी मेटाबोलिजम परासिटामोल को इंक्रीज करेगी डिक्रीज अनालजेसिक इफेक्ट डिक्रीज ओंसर टाइम फॉर नालजेसिया निक्स्ट है क्या फंक्षन है तो एंटीएमिटिक सिंपल है नोश है वो प्रिवेंट कर लिए उस करेंगे पें रिलीफ तो आपके एनालजेसिक सहनेंगे ऐअन्टी इंफ्लेमीटरी ओंसर, इंफ्लेमेशन को इनिबीटर होते हैं तो क्या करेंगे हिस्टामिन के आस्ट रिसेप्टर को ब्लोग तो ट्रीडीन वाले ड्रग करेंगे लैक्सिमेटिडीन रन्टिडीन हैना ऑप्शन बी हो जेगा प्रोटन पंप इनिबीटर होते हैं निक्स्ट है एजन्ट यूज़ फौर रिदूसिंग आस्टिडीन स्टमक की आस्टिडी को रिड्यूस कोन करेगा आस्टिडी को कौन सी ड्रग रिड्यूस करेगी आस्टिडी फायर करेंगे प्रोटक्टिव एड्जोर्मेंट ये आइंट आस्ट तो यह आपका आइंट आस्ट करेंगे ना ऑप्शन डी हो जेगा नेक्स्ट ह प्रोमोटिंग इजी बाउल इवकुएचन प्रोट değer इंटेश्ट एड्जोर्बैंट नहीं होंगे यह लैक्जेटीव लॉते हैं लैक्जेटीव का डे mycket डेफीनेशन ही होता है क्या करते बाउल यह प्रोमोट कर टे easy इसके एक्जामपल में क्या पाइपमोर्फिन यूज किया जाता है ऐसा अमिटिक यूज किया जाता है एक्सप्ट पूछा हुआ है ओमिप्राजोल, पैंटोप्राजोल, रभीप्राजोल, अलबेंडाजोल कहां से आ गया ये तो आपका पीपी आई में नहीं आता option D right हो जगा next is carminatives are drug, carminatives क्या कराएंगे to expel gas from the stomach option A ही right दिया हुआ है है ना बाकी का options देख लिए जो option A right हो गया next is basilar dysentery is usually caused by तो basilar dysentery कोन कोस कराएंगा equalize shigela pasturant none तो ये शिगेला कोस कराता है option B next है ring system जो rentadine में कोन सा ring है फिरान, thiazol, imidazol या none तो rentadine जो S2 blocker है इसमें आपका फिरान ring present है बाकी फिरान हो गया rentadine में, cimetadine में, imidazol, famotidine में, thiazol ring है next magnesium sulfate is used as magnesium sulfate जो होता है इसका क्या use है तो आपका जो है magnesium sulfate का लिखा हुए है की dehydrating agent है cathartic agent है, seizures को prevent करेगा या hyperamic होता है तो यह आपका है cathartic होता है option 2 right हो जगा next है milk of magnesia is an example of which group of laxatives milk of magnesia, magnesium hydroxide जो होता है तो यह किस में आता है कौन से type के laxatives में milk of magnesia आप लोगों ने देखा था bulk forming में देखा था क्या जैसे की सब गोल आता है bulk forming में तो है ना बाकी stimulant जो osmotic laxative में आता है यह option 2 होजेगा stimulant laxative दिया फीकल स्वापनर दिया ओकी तो option 2 के लिए आपको next है prokinetic drug बताइए कौन से सप्राइड मोसप्राइड टिगासी रोड या ओल देके सारी एक जिसी लग रही है वैसे तो तो यह prokinetic drug में आते सिसाप्राइड मोसप्राइड टिगासी रोड ओकी नेक्स्ट है which of the following statement is true about सिसाप्राइड जो prokinetic drug ने सिसाप्राइड के बारे में कौन सा true है prokinetic है बिल्कुल है ओकई यह प्रोलौं ट्राइड को 501 आगनिस्ट हाय एयाँ औल देंDas सारी बाते साही है qt इंट्रेडक को प्रोलौं किtså 10 154 के अगनिस्ट होते है प्रो काने एयो कि नेक्स्ट है while prescribing a treatment to a young female patient suffering from प्युपक्र असर associated with säger helicobacter pylory gastron एंटिरो लोजेस्ट् विल नेगलेक्ट को नेगलेक्ट करेंगे टेट्रा सैक्लिन वैंको माय इसी नहीं देंगे बाकि टेट्रा सैक्लिन देंगे अमोक्सिलिन मेट्रो निडाजोल ओके नेक्स्ट है mechanism of action of Ondan Citrion, citron, Ondan Citron, Granitron था था आपको तो 5HT3 के क्या है, एंटागनिस्ट या अगो निस्ट बताईए, एंटागनिस्ट होते हैं, उके, मस्क्रिंग पर सब्टर एंटागनिस्ट हम नहीं होगे, यह 5ST3 एंटागनिस्ट होगे, नेक्स्ट है ड्रग यूजिन जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम, रेंटडीन, सिमेटडीन, सुक्रालफेट, ओमी, प्राजोल, तो यह आपके प्राजोल वाले हो जेंगे ना, पीपी आई, ऑप्शन डी, नेक्स्ट है, वन ओफ फोलूंग इस, फीकल सॉफ्टनर, स्टूल सॉफ नेक्स्ट हो जाएगा, स्टूल सॉफटनर में, बिस अकुडाइल तो आपका किसमें आता है, स्टिमुलांट पर गेटिमिन, डाइफिनल मिधेन में आया था ना, तो लिखा हुए, स्टूल सॉफनर की ड्रग, डोकुसाटन लिक्विट पराफिन, डैश इस यूजिज इस कफ मिक्चर एज एन एंटी एमिटिक ड्रग कोंसी है, इन में से बता नहीं है, CRPF में पूछागा एक क्वाशन है, पैनिसिलामीन, ओंडन सिट्रोन, क्रॉनेटिल लाइम या अंफिटामीन, तो बिल्कुर सिंपल एंटी एमिटिक में ओंडन सिट्रोन नहीं तो दिया हु है, बल्क लाइक जैटिव है, ओस्मोटिक लाइक जैटिव है, ओस्मोटिक पर्गेटिव, तो इस अब गोल हमारा बल्क फॉर्मिंग एजंट में पाश्मらいन कहा ही नहीं सकते तो इने क्या कहते हैं लाग्जेटिव को एपेरियंट्स कहा जाता है एक सफेयरीटिव..? माइलडर ऑक्छिन पर लइग्जेटिवि champions पर लाग्जेटिव का माइलड अक्षिन होता है का थार्टिक्स का के design ividade एक्षिन होता है Catholic का strong action होता है और Strong action on constipation अर्च बहुत सारी drugs ऐसी होते हैं जो low dose पर लाइक्जिती होती है और large dose में वो तो ये सारी बाते से लिखी हुई है 554 partial agonist तो आपका टिगास सी रोड है ना ओप्शन ए आपका राइट हो जगा तो यह हो गई हमारे जो गैस्ट्रो इंटेसिनल ड्रक्स के तो एक क्वेशन आप लोग देने वाले हैं आप लोग के लिए क्या क्वेशन है प्रोटोन पंप इनीबीटर में कौन सा आएगा देखिए मैं आप भी आपको बहुत बार बता दिया सुक्राल फिट मिल्क ऑफ मेंगनेशा रेंटेडी नोमी प्राजुल इस कांसर आप लोग